ने जो इंडिया में आए हुए हैं और एक बहुत भव्य आयोजन था। मैं आपको बता नहीं सकता यहाँ पर, मतलब मुझे बिलीव कीजिएगा उस हॉल में जाने के बाद मुझे वही फीलिंग आ रही थी जो फीलिंग, जो फीलिंग जो है वो फीलिंग मुझे आ रही थी जो फीलिंग 2019 के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में आ रही थी, वो फीलिंग मुझे यहाँ पर आ रही थी। तो 24 तारीख को मणिपुर में इवेंट हुआ और मणिपुर के इवेंट के बाद आंद्रे हॉवर्तोव सर वहाँ 25 तारीख को भी उन्होंने वहाँ स्टे किया, वहाँ पर रुके और उनके साथ बहुत नज़दीक से उनको जानने का मौका मिला, उनको समझने का मौका मिला। एंड बिलीव मी, मतलब he is a incredible man, बहुत, अ, मतलब क्या ना विस्मयकारी, अ, व्यक्तित्व उनका, और, अ, वाकई आप उनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। अगर आप उनके टच में आएँगे तो आप उनके, उनसे प्रभावित हुए बिना रह ही नहीं सकते। वाकई इतने, इतना, इतनी उनकी अट्रैक्टिव पर्सनालिटी है। और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये देखिए, 100 आउटस्टैंडिंग लीडर्स ऑफ रशिया, जो दुनिया के, दुनिया के अति, अ, रशिया जो कंट्री है उसमें जो, अ, जितने भी अति पावरफुल लोग हैं उन लोगों में, उन लोगों में जो है आंद्रे हॉवर्तोव सर का नाम है, राइट। सो ये देखिए, मैं आपको इसमें उनका एक दिखाता हूँ। ये देखिए, ये सारे लोग हैं, उन सारे लोगों की लिस्ट है, उनके नाम हैं जो ये इसमें है। रशिया एक विश्व की आर्थिक महाशक्ति है, एक, अ, बाहुबल में भी रशिया किसी से कम नहीं है, दुनिया की सेकंड बड़ी पावर है। अमेरिका के बाद जो है रशिया का नंबर आता है, उसके बाद चाइना का और उसके बाद भारत का। तो ये देखिए, ये कितनी, मतलब अगर देखा जाए तो अमीरों के हिसाब से और, अ, अरब खरबपतियों के हिसाब से भी ये जो कंट्री है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उस लिस्ट में अगर एंड्री हावरतोव सर जो है अगर उस लिस्ट में आते हैं, ये देखिए, ये देखिए, ही इज द मैन। तो ये एक बहुत, ये एक बहुत अच्छी बात है हम लोगों के लिए कि हम लोग एक ऐसे व्यक्तित्व से जो है बहुत, अ, जो है नज़दीक पे हम लोग मतलब आने का, हमें, अ, जानने का उन्हें मौका मिल रहा है। और ये 100 आउटस्टैंडिंग लीडर्स ऑफ रशिया ये एक बुक है। हालाँकि ये बुक रशियन भाषा में है तो इसका अनुवाद मुझे नहीं आता, लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको आंद्रे हॉवर्तोव सर की फोटो जरूर मिल जाएगी। और इसमें अगर आप पढ़ेंगे, अगर देखना पड़ेगा मुझे कौन से पेज पर है उनका, ये रहा।
सो, मुझे तो रशियन लैंग्वेज नहीं आती है, लेकिन मैं इतना समझ सकता हूँ कि अगर इस बुक में जो ये एक आ, मतलब ये जो बुक छपी हुई है ये रशिया में रशियन भाषा में है और उसमें अगर हमारे सीईओ इसके अंदर एंटर हुए हुए हैं तो ये अपने आप में बड़ी बात है। खैर, तो शेड्यूल कुछ इस तरह से हुआ कि आंद्रे हावरतव सर जो हैं 18-19 तारीख को दिल्ली में आए और दिल्ली में आने के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग आ, मतलब ये तो बात पहले से ही चल रही थी कि इंडिया में हम लोग कई जगह पर हम लोग प्रोग्राम करेंगे प्रोग्राम करेंगे। और ये इसकी नौबत क्यों आई? देखिए, एवोसेंट का प्रोजेक्ट लाने के पीछे अभी आप ये देखिएगा कि एवोसेंट का प्रोजेक्ट इंडिया की कम्युनिटी के लिए ना बहुत जल्दी में लाया गया है, बहुत जल्दी में लाया गया है। अभी एवोसेंट का प्रोडक्ट ऐसा नहीं है, मैं आपको बताता हूं कि एजुकेशन प्रोडक्ट हो, जैसे हमारे पास पहले आ, आ, हमारे पास पहले फाइनेंशियल एजुकेशन के पैकेजेस होते थे और कंपनी उसे सेल करती थी और उसके साथ हमें CRU फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते थे। तो एजुकेशन पैकेजेस आंद्रे हॉवरतव, क्योंकि उनकी एकेडमी और प्राइवेट इन्वेस्टर वो ऑनलाइन और ऑफलाइन एजुकेशन एक बहुत लंबे समय से दे रहे थे दुनिया को, और वो पैकेजेस उनके पास ऑलरेडी वो मटेरियल था, वो मटेरियल दुनिया को सेल करना था, तो उन्होंने वो मटेरियल के पैकेजेस बनाए और उसके साथ CRU फ्री ऑफ कॉस्ट में वो देते चले गए। ठीक है, तो उस CRU के पैकेजेस को या मतलब आप कह लीजिए education academy of private investor API के एजुकेशन पैकेजेस को मार्केट करना बड़ा इजी था, ठीक है ना, उसको मार्केट करना, लोगों तक पहुंचाना बड़ा इजी था। लेकिन आप बिलीव कीजिएगा, ये जो प्रोजेक्ट है एवोसेंट, इसको मार्केट करना इतना आसान नहीं है। एवोसेंट को मार्केट करना इतना आसान नहीं है क्योंकि एवोसेंट में एक फिजिकल प्रोडक्ट इन्वॉल्व है और उस फिजिकल प्रोडक्ट की बहुत बाध्यताएं हैं। हालांकि अगर एज अ नेटवर्किंग इंडस्ट्री हमें देखा जाए तो हमें ऐसा प्रोडक्ट बहुत ज्यादा सूट कर रहा है क्योंकि इससे हम एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी हो जाते हैं, पहली चीज। और जैसे काफी लोग पहले ये कहते थे, हालांकि मैं उनमें से नहीं हूं, मैं आंद्रे हॉवरतव सर की जो एजुकेशन है, आज जो इन्वेस्टमेंट में जो हमारा ज्ञान बढ़ा है, नॉलेज बढ़ी है, और मैं नहीं, भारत में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने माइंडसेट को चेंज किया है एजुकेशन लेने के बाद। तो इन्वेस्टमेंट क्या होता है, इन्वेस्टमेंट और इन्वेस्टिंग क्या होता है, डिफरेंट पोर्टफोलियोज में कैसे इन्वेस्ट किया जाता है, ठीक है, क्रिप्टो करेंसी भी एक फील्ड है, इससे पहले हम लोग इतना ज्यादा इसको नहीं जानते थे। तो ये सारी चीजें हमें पता लगी आंद्रे हॉवरतव के इस फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोग्राम के बाद। तो जब इस प्रोग्राम को सुना, एवोसेंट के प्रोग्राम को सुना, तो समझ में आया कि ये प्रोग्राम तो बहुत ईजी है सेल करना, क्योंकि आप अगर हम नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज का इतिहास देखें, भाई ये जितनी भी ये क्रिप्टो मार्केटिंग कंपनीज हुई हैं जिन्होंने क्रिप्टो को बेचा है, ये कंपनीज तो आई हैं ज्यादा ज्यादा भारत में जब crypto आनी शुरू हुई तो 2015-16 में, उससे पहले कोई crypto को जानता ही नहीं था, बिलीव मी। मैं समझता हूँ अगर वन मतलब जितनी जनता भी जानती है उसका अगर वन परसेंट भी उस समय जानती होती तो बहुत बड़ी बात थी। आज तो दुनिया दुनिया बच्चा बच्चा जानता है crypto के बारे में, क्योंकि खुलकर मीडिया में इसकी चर्चा हो रही है बहुत विस्तृत तरीके से। तो 2016 में कोई नहीं जानता था, उससे पहले से प्रोडक्ट बेस्ड एमएलएम कंपनीज ही चलती थी। और प्रोडक्ट बेस्ड एमएलएम कंपनीज यानी Amway, Oriflame, Herbalife, DXN, Forever Living Product, ठीक है, जापान लाइफ इंडिया एक लाख रुपए का मैट्रेस बेचती थी। और उसके अलावा जैसे आप बात करें वेस्टीज, तो ये सारी कंपनीज ये सब बेचती थी। तो जो है जब ये प्रोडक्ट आया तो मुझे जो फीलिंग आई कि ये तो बहुत इजी हो गया है प्रोडक्ट बेचना, क्योंकि आज अगर बात करें तो एवोसेंट की हम आज बहुत ज्यादा चर्चा इसलिए नहीं करेंगे, हम उसकी जो प्लान वगैरह ये सब पे चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि जो पीछे हमारे पास जो ऑफिशियल प्लान प्रेजेंटेशन आई है उसमें पूरा कंपनी के मैनेजमेंट ने बताया है कि किस तरीके से जेलेट या लोरेल या जो जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, कॉस्मेटिक मेकिंग कंपनीज है, उन्होंने कितनी ह्यूज टर्नओवर वो लोग दुनिया में करते हैं ट्रेडिशनल मार्केट में, ठीक है। तो हम लोग अगर यहाँ देखा जाए तो 16 लाख से ज्यादा लोगों की हम लोगों की रीच है, 16 लाख लोगों तक। तो ये जो एवोसेंट का जो प्रोजेक्ट बनाया है, प्रोडक्ट बनाया है, ये प्रोडक्ट आने वाले टाइम में इन 16 लाख के मार्फत हजारों लाखों करोड़ों तक जो है आगे पहुँचने वाला है। तो बड़ा इजी रहेगा मार्केट करना। और ये जो प्रोडक्ट है ये सिर्फ एक प्रोडक्ट ही नहीं है, ये जो प्रोडक्ट है इसमें रेमन बिहार जो इसके निर्माता हैं, इस प्रोडक्ट के निर्माता हैं, और इन्होंने इस प्रोडक्ट में जो अपनी जो एक तरह से खास इस इन्होंने जो इनोवेशन डाली है। और ये रेमन बिहार जो है वो एक ऐसे आ, मतलब परफ्यूम के निर्माता हैं जो राज घराने के लिए परफ्यूम डिजाइन करते हैं, ठीक है। इनका परफ्यूम इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम है। मतलब ऐसा नहीं है कि हमने कंपनी ने किसी भी एक छोटे मोटे व्यक्ति से टाई अप कर लिया और उस प्रोजेक्ट को आनंद फानन में यहाँ बनाया और उसको उतार दिया गया। बहुत रिसर्च करने के बाद रेमन बिहार से बहुत बड़े लेवल पे मीटिंग करने के बाद इस पूरे प्रोडक्ट को डिजाइन किया, बनाया। और देखिए मैं फिर बोल रहा हूँ, एजुकेशन पैकेज बनाना, निकालना, उतारना, ये बहुत ईजी बात है कंपनी के लिए, लेकिन एक फिजिकल प्रोडक्ट के साथ इसको बनाना ये इतना ईजी नहीं है, क्योंकि इसके पीछे इसके पीछे इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, इसके पीछे इसकी डिलीवरी है, लॉजिस्टिक्स है, जो इतना ईजी नहीं है, जो इतना ईजी प्रोसेस नहीं है। क्योंकि ऑल ओवर वर्ल्ड में इस इस प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करना एक बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि ये ज्वलनशील है, इसके अंदर अल्कोहल स्पिरिट से ये बनता है, ठीक है ना। और ये ट्रांसपोर्ट में जो है एयरलाइंस के बहुत नखरे होते हैं, बहुत रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, बहुत सारे ड्यू डिलीजेंस करने पड़ते हैं, कंप्लायंस करने पड़ते हैं, बहुत सारे फॉर्मेलिटीज को पूरा करना पड़ता है, तब जाकर परमिशन मिलती है ओवरसीज अगर हम इनको अगर ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं तो। तो ये इतना ईजी नहीं था कंपनी के लिए इसको बनाना, और इसी वजह से इसको डिले किया जा रहा था। लेकिन चूँकि हमारे पार्टनर्स के पास, इंडियन पार्टनर्स के पास, अच्छा टू मच लाइट, ओके, आई थिंक अभी अभी ठीक है हंसराज जी, अभी ठीक है? अगर टू मच लाइट की बात हो रही थी तो अभी ठीक है। सो, तो बहुत बड़, आ, मतलब आ, जो हमारी जो हमारे इस समय जो हमारी बहुत ग्रेट लीडर हैं इंडिया में, डॉक्टर लीडिया ओइनम, और जो कि मणिपुर से हैं, उनका काफ़ी मतलब मैनेजमेंट को उन्होंने काफ़ी बार काफ़ी बार लिखा, काफ़ी बार उनको कई दौर की उनकी वार्ता चली कि भाई इंडिया में एक हमें प्रोजेक्ट चाहिए और इंडिया में मतलब हमें कुछ सेल करने के लिए चाहिए, बिकॉज एपीआई के education academy of private investor के जो पैकेजेस हैं, एजुकेशन पैकेजेस हैं, वो सफिशिएंट नहीं है इंडिया में काम करने के लिए। हालाँकि उस पर भी बहुत लोगों ने काम किया है, पीछे इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंट के कोर्स, प्रॉफिट इन्वेस्टर के कोर्सेज काफी लोगों ने लिए हैं, लेकिन वो सफिशिएंट नहीं है। उसके बेसिस पे हम हम बहुत बड़ी जन समूह तक, जनता तक अपनी बात को नहीं पहुँचा सकते, ठीक है ना। जो हमारा विश्व के पंद्रह परसेंट लोगों तक ये आर्थिक विकास तक ये जो सिस्टम पहुंचाना है, ये एकेडमी ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर के मात्र उनके पैकेजेस के बदले नहीं पहुँचाया जा सकता। तो एवोसेंट के पैकेजेस पे काम चल रहा था और कंपनी चाहती थी जब हमारी प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए तब हम जो है ये एजुकेशन पैकेजेस मार्केट में उतारें, सॉरी तब हम ये एवोसेंट के जो पैकेजेस हैं ये मार्केट में उतारें, उनको मार्केट करें। लेकिन डॉक्टर लीडिया का बहुत बड़ा थैंक्स है इस प्रोजेक्ट को जल्दी लॉन्च कराने में, और उनका बहुत बड़ा रोल है। उन्होंने आंद्रे हॉफ्तर सर को, हमारी तो खैर इतना रैपिडली बात नहीं होती थी, अभी थोड़ा सा हम लोग टच में आए हैं, और उससे पहले डॉक्टर लीडिया जो है वो काफी टच में रहती थी, और उन्होंने उनके बहुत अथक प्रयासों के बाद जो है आंद्रे हॉवर्तव सर ने और जो टॉप मैनेजमेंट है उसको बहुत सीरियसली लिया, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि लोगों के पास चूँकि रेफरल करने के लिए कुछ नहीं था, तो इसलिए लोग सिस्टम को लीव कर रहे थे, ठीक है। तो अब बहुत एक तीर से कई चीजें हुई कि एक तो कंपनी हम लोगों के पास एक रेफरल प्लान आ गया है, जिसकी वजह से हम लोग आज रेफरल कमीशन कमा सकते हैं। और आप लोगों ने नोटिस किया होगा 24, 25, 26, 27, आज चौथा दिन है, चार दिन के अंदर बम्पर सेल हुई है। पहले दिन तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि पहले दिन तो साइट भी डंप हो गई थी और काफी मुश्किलों से पैकेज परचेज हो रहे थे, अब आप बैक ऑफिस में एंटर ही नहीं कर पा रहे थे, ठीक है ना, क्योंकि इतना ज्यादा साइट पे प्रेशर पड़ा था। तो पूरी दुनिया से अभूतपूर्व रिस्पॉन्स मिला है, क्योंकि देखिए कम्युनिटी पूरी तरह जागरूक है, ठीक है ना, और कम्युनिटी चाहती है कि मतलब हमें मिले। ये इस बात का सबूत है, मतलब इस बात का मतलब हेंस प्रूव्ड है ये वाली बात कि कम्युनिटी हमारी एकत्रित है, कम्युनिटी हमारी संगठित है। हाँ, काफी लोग गए हैं, ठीक है ना, लेकिन क्यों गए हैं, उनके पीछे, उनका जाने के पीछे उनके अपने रीजंस हैं, और वो रीजन बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब आपको आपको अपने घर की इनकम चाहिए, आपको रेफरल, आपको पर रेफरल या कुछ ना कुछ तो आपके पास अर्निंग होनी चाहिए, तभी आप किसी भी प्रोजेक्ट के साथ टिके रह सकते हैं। तो वो प्रोजेक्ट हमारा, वो चीज हमारे पास मिसिंग थी, लेकिन जैसे ही टॉप मैनेजमेंट ने इसको समझा और वैसे ही इस चीज को उतारा, और उसके बाद चीजें बदलती हुई आप लोगों के सामने दिखाई दे रही हैं। लेकिन मैं आपको अभी एक चीज बता देना चाहता हूं कि एवोसेंट के जो पैकेजेस हैं, जो इनकी फाइनल डिलीवरी जो आप लोग ले रहे हैं, इसमें कम से कम चार से पांच महीने का समय लगेगा, क्योंकि ये आप फिर समझिए, अभी अगर ये दुबई में प्रोजेक्ट बनाया जाता है, यानी इसकी मैन्युफैक्चरिंग दुबई में होती है या किसी भी अन्य कंट्री में होती है, तो इतना ईजी नहीं है वहाँ से इंपोर्ट करके लाना, लॉजिस्टिक्स में लेकर आना और सारी चीजें करना, ठीक है ना। तो बहुत जल्दी एक बहुत अच्छी गुड न्यूज ये है कि बहुत जल्दी आप इस एवोसेंट के प्रोजेक्ट को इंडिया में देखने वाले हो। एवोसेंट की जो इंडस्ट्री है ये इंडिया में लगेगी, ठीक है। अब इसमें डिपेंड करता है कि ये इंडस्ट्री हमारी अपनी होगी, हमारी अपनी होगी। एक minute sir, just a minute, sorry friends. हाँ, सो, uh, मैं कहाँ था? <clears throat> तो ना ये इतना इजी नहीं था ये सब कुछ करना। एवोसेंट का जो प्रोजेक्ट है इसको लाना इतना इजी नहीं था। Just a minute, right. So नहीं नहीं, कमेंट्स की ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो पार्ट है लाइफ का। आप देखिए, आप हर, आप ना सारे लोगों को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। एक परिवार है, इस परिवार में आप अगर चाहें कि आप सब लोगों को सेटिस्फैक्शन दे दें, डेमोक्रेसी में आप सारे लोगों को संतुष्ट कर दें, ठीक है। मोदी गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रही है और मोदी गवर्नमेंट के हजारों लोग, लाखों लोग विरोधी भी हैं, ठीक है ना। तो ये तो पार्ट है सिस्टम का, इसमें आपको ये आपको समझना पड़ेगा, हमें भी समझना पड़ेगा और आप सब लोगों को समझना पड़ेगा, तो उससे कोई इशू नहीं है मेरा, ठीक है। हाँ, तो बात समझिए, तो क्या बात हो रही थी? हाँ, सो तो ये ना इतना इजी नहीं था, ये जो पूरी एवोसेंट की जो परियोजना, क्योंकि हम हमारी रेगुलर बात होती है, हम लोग क्लोज मीटिंग को सुनते हैं और जो लोकल काउंसिल और टॉप काउंसिल की हम लोग की जो मैनेजमेंट के साथ ऊपर लोगों के साथ मीटिंग हो रही थी, पीछे हो रही थी, तो उसमें ना जो सारी बातें हमें पता लग रही थी, तो बताया जा रहा था कि क्या चैलेंजेस आ रहे हैं। तो उसी वजह से मतलब हमें भी समझ में आ रहा था कि इतना ईजी नहीं है। मतलब इंडिया के, इंडिया में इस प्रोजेक्ट को लगाना या किसी भी कंट्री में इस प्रोजेक्ट को लगाना, बहुत सारे एनओसीज और सब कुछ लेना, एजुकेशन पैकेज बेचना इतना बहुत एक ईजी टास्क है। एजुकेशन पैकेजेस को जो सेल करना ना बहुत ईजी टास्क है, लेकिन ये जो ये जो प्रोडक्ट है इसकी मैन्युफैक्चरिंग बनाना, उसकी एनओसी लेना, सब कुछ करना, ये इतना ईजी नहीं था, ठीक है। तो हालाँकि अब गुड न्यूज ये है कि इंडिया में इंडिया में जो है, इंडिया में बहुत जल्दी आप लोगों को अब आप बहुत जल्दी एक्सपीरियंस करेंगे कि एवोसेंट इंडिया का नींव रखी जा रही है और बहुत जल्दी ministry of corporate affairs, registrar of companies में एवोसेंट इंडिया को रजिस्टर करा लिया जाएगा और एवोसेंट इंडिया एक एक ऑथराइज्ड कंपनी हो जाएगी। जैसे आप भारत में देखते हैं Amway India, DXN India, Herbalife India, Forever Living Products India, इस तरह की वो कंपनीज हैं, उनके ऑफिसेज हैं, उनके बैंक अकाउंट्स हैं। तो ये सारी चीजें आप ना बहुत लेवल पे, बहुत बड़े लेवल पर आप इंडिया में अभी लोग एक्सपीरियंस करेंगे। तो आप हजारों लोगों तक जो है उसकी एक्सेस होगी, हम लोग उस फैक्ट्री को विजिट कर पाएँगे, देख पाएँगे, जो बहुत लंबे समय से जो है जो सब लोगों की डिमांड थी कि भाई हमें इंडिया में एक प्रोजेक्ट मिले, हम अपने प्रोजेक्ट को देख पाएँ, अपनी आँखों से टच एंड फील कर पाएँ, ठीक है ना। क्योंकि बहुत लोगों की शिकायत आती है, आज भी मेरे पास मैसेजेस आते हैं कि भाई जो है <clears throat> मैं आपको बता देता हूं, बहुत लोगों की शिकायत आती है कि भाई ये क्या बसाल्ट वाकई एग्जिस्ट करता है, ये गोल्ड माइन डायमंड माइन वाकई एग्जिस्ट एग्जिस्ट करती हैं, क्या इनका वाकई अस्तित्व है या सिर्फ हमें दिखाने के लिए है ये चीजें? आप मुझे बताइए चैट पे लिख के कितने लोगों का सवाल आता है, है ना? हंड्रेड परसेंट सभी का आता होगा, हंड्रेड परसेंट सभी का आता होगा, ठीक है ना। तो मैं मैं आपको जो बताना चाह रहा हूं, मैं आपको जो बताना चाह रहा हूं कि ये जो सवाल है वाकई जायज है। अब इसके लिए भी हम लोग काम कर रहे हैं, हालाँकि आज के टॉपिक का पार्ट नहीं है, लेकिन अभी बातों बातों में जब ये चीज आई तो मुझे लगा आप लोगों को बतानी चाहिए। इसके ऊपर भी काम कर रहे हैं। आने वाले टाइम में जो रिवॉर्ड्स होंगे, बात चली है, मैंने भी आंधे सर को अपनी बात पहुंचाई है, आने वाले टाइम में जो रिवॉर्ड्स, अब देखते हैं इसमें मैनेजमेंट क्या मतलब काम करता है, इसके ऊपर स्ट्रैटेजिक जो काउंसिल है वो इसके ऊपर क्या काम करता है। हालाँकि मेरी तरफ से एक एडवाइस कंपनी कंपनी को ये थी कि ये जो भी जो भी इवेंट्स होते हैं, मतलब जो भी हमारे पास जो हमें रिवॉर्ड्स आने वाले टाइम में हमें एवोसेंट में भी आने हैं, उन रिवॉर्ड में कुछ रिवॉर्ड ऐसे डिजाइन किए जाएँ कि हम लोग बसाल्ट फैक्ट्री तक या जो है गोल्ड माइंस और ये सब जो चीजें हैं ये हमारे लीडर्स आँखों से देख पाए, उस फैक्ट्री का एक प्रोडक्शन मतलब उसका प्लांट देख पाए और विजिट कर पाए, क्योंकि उसके बाद हम लोग बहुत गर्व से और सीना ठोक के बता पाएँगे मैनेजमेंट को कि भाई ऐसे ऐसे जो है हमारे प्रोजेक्ट लगे हुए हैं और हम इस प्रोजेक्ट के सह मालिक हैं। जैसे कि आप लोग बिलीव कीजिए, पहले जब सब हमारे पास आ, हमारा जो स्काईवे टेक्नोलॉजी जो प्रोजेक्ट होता था उसमें जो इंटरनेशनल लीडर्स थे वो लोग वहाँ जाते थे और इंडिया का कोई लीडर वहाँ तक पहुँचा ही नहीं था, तो हम लोग को बिलीव ही नहीं होता था। उसके बाद जब कंपनी ने दो बार आयोजन किया, आ, क्या नाम जो है इको टेक्नो पार्क की विजिट का प्लान किया, 2019 में किया, 2020 में किया, कोविड 2021 में आ गया, ठीक है ना, 2018 में किया सॉरी, और 2019 में किया, दो बार, ठीक है, 2020 में कोविड आ गया था। तो लोगों को बिलीव हुआ क्योंकि पार्टनर्स हम लोगों के बीच के लोग वहाँ जाकर उस प्रोजेक्ट को विजिट करके आ पाए। तो इसी तरह जब बसाल्ट में होगा और गोल्ड माइन, डायमंड माइन या जो भी हमारे प्रोजेक्ट लगेंगे या आगे भी वो सेंट की फैक्ट्रीज लगेंगी, कहीं भी लगेंगी, उसमें हम लोग विजिट करके आ पाएँगे और वहीं पे एक ट्रेनिंग प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज होगा, तो लोगों का बिलीफ सिस्टम पे भी काम होगा और सब कुछ होगा। तो ये चीजें हम लोगों ने जो है मैनेजमेंट को बताई और तो इस पे भी आने वाले समय में आप लोग काम देखेंगे, ठीक है ना। तो ये तो यहाँ तक की बात हो गई। तो अब जो है <clears throat> अब जो है आ, क्या नाम मैं इसके बाद जो बताना चाह रहा था आपको, अब हम बात करते हैं जो हमारे आज के टॉपिक्स हैं और इस टॉपिक पे बात कर लेते हैं। तो ये टॉपिक जस्ट अ मिनट, हाँ, एवोसेंट का जो दिल्ली का इवेंट ही है, ठीक है, न्यू दिल्ली का सेकेंड ऑफ मार्च का, ठीक है, ये इवेंट ही जो है हो रहा है और इस इवेंट की जो आप लोगों तक पहुँच गया होगा, मैं आपको एक बार लाइव भी यहाँ पर एक मिनट दिखा देता हूँ, just hold for a second, please hold for a second. जी, तो ये आप लोगों के सामने है, आंद्रे हॉवरथर सर मिलेंगे वेडनेसडे 2 मार्च को, हम सभी लोगों से रूबरू होंगे 10 बजे से शाम को 5:30 बजे का प्रोग्राम है, 9:30 बजे राइट टाइम रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। आप लोगों को रजिस्ट्रेशन में पहले पार्टिसिपेट करना है, आप लोगों को टाइम से आ जाना है, क्योंकि हमारी जो जो हम लोगों का है यहाँ पर कैपेसिटी है, क्योंकि कोविड गाइडलाइंस अभी दिल्ली में हैं। आप लोग दिल्ली में आप लोग जब आएँगे तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि एक तो मास्क आपके पास जरूर होना चाहिए, क्योंकि दिल्ली में अभी भी कोविड की गाइडलाइंस को फॉलो किया जा रहा है, इसलिए 400 से 500 ज्यादा, 400 साढ़े चार सौ से ज्यादा की परमिशन नहीं मिली है अभी भी होटल वालों की तरफ से, ठीक है ना, जो वेन्यू है। बहुत कोशिश करी गई, लेकिन ये रिस्ट्रिक्शन हम लोगों को मणिपुर में नहीं दिखी थी। मणिपुर में हजार से पंद्रह सौ लोगों का प्रोग्राम आराम से हुआ। इसी तरह से कोयम्बटूर, कोयम्बटूर में आज का प्रोग्राम था, रवि कुमार जी जो हमारे टॉप काउंसिल मेंबर हैं और अपने श्री पंडित राजन गांधी जो हैं वो टॉप काउंसिल मेंबर हैं, उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम मैनेज किया और बहुत एक बड़े लेवल पे जो है प्रोग्राम वहां पर ऑर्गेनाइज किया। हालाँकि मेरे पास अभी रिपोर्ट नहीं आई है कि वहां कितने लोगों का प्रोग्राम हुआ, लेकिन वहां पर कोविड गाइडलाइंस इतनी एक्टिव नहीं है। इसी तरह जो आ, म, मतलब मणिपुर का जो प्रोग्राम है वहां पर भी कोविड गाइडलाइंस इतनी एक्टिव नहीं है, लेकिन यहाँ पर आ, बहुत कम लोगों की परमिशन मिली है। इसीलिए आप लोगों से कहा जा रहा है जो भी लोग प्रोग्राम में आना चाहते हैं उनको एक गूगल फॉर्म है वो आपको भरना है। गूगल फॉर्म कैसे भरना है, क्या करना है, वो मैं आपको अभी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले आप इस प्रोग्राम के बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं, ठीक है ना, जस्ट अ मिनट जी। तो हम लोग चर्चा कर लेते हैं इस पॉइंट के ऊपर। हाँ, इस पॉइंट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं कि एक मिनट, हाँ, तो ये सामने आपके जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट्स, यहाँ देखिए साढ़े नौ बजे रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। होसे मैनुअल एल्वरिज रॉड्रिग्स, ये जो है हमारे एवोसेंट प्रोजेक्ट के India head, sorry project head हैं ऑल ओवर वर्ल्ड के, ठीक है। ये इस एवोसेंट प्रोजेक्ट को लाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। रोमन बिहार जो इस प्रोजेक्ट के जो डिजाइनर हैं, इस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया है, वो इन्हीं व्यक्ति ने जो है इनको ढूंढा है और इसके मतलब हमें हम लोगों को तक इंट्रोड्यूस किया है। और आंद्रे हॉवरतव जो हमारे कंपनी के सीईओ हैं, हमारा सबसे बड़े पिलर हैं और उन्हीं की बनाई हुई चीजें, उन्हीं की सारी चीजें, सारा दिमाग इस सारे प्रोजेक्ट्स के पीछे सारा दिमाग सब इन्हीं का है। और ये देखिए वेन्यू है Radisson Blu, Radisson Blu Plaza Delhi airport पे जो रेडिसन ब्लू है महिपालपुर, यहाँ पर, यहाँ पर होगा, यहाँ पर प्रोग्राम होगा, ठीक है। तो इस प्रोग्राम में आप सभी लोगों को आना है, लेकिन इस प्रोग्राम में आने के लिए कुछ पात्रता है और वो पात्रता आप लोगों को पूरी करनी पड़ेगी। और वो पात्रता क्या है उसके ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं। जस्ट अ मिनट, राइट, सो ये देखिए, मैं आप लोगों के सामने ये गूगल, अ, जो फॉर्म है उसका मैं लिंक आपके सामने ओपन कर रहा हूँ। ये देखिए, तो ये देखिए आपके सामने आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा सब लोगों को। Dear partners, this is a participation form. Dear partners, this is a participation form. और ये जो पार्टिसिपेशन फॉर्म है, एक मिनट, हाँ, This is a participation form for Evoscent Educational Program on 2nd March at Radisson Blu Plaza, Delhi Airport, New Delhi. Please this form if you are coming to participate for Evoscent Educational Program in New Delhi on 2nd March. It is mandatory to fill the form. जो भी व्यक्ति दिल्ली में आना चाहता है, एंट्री फीस बिल्कुल भी नहीं रखी गई है। ये स्पेशल रिक्वेस्ट थी हमारी। मैं आप लोगों को बता दूँ, कोयम्बटूर में 200 रुपीज की एंट्री फीस थी, ठीक है। हम लोग प्रोग्राम में जाते हैं, हम किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग के प्रोग्राम में जाते हैं, वहाँ पर एंट्री फीस ली जाती है, हर एक से ली जाती है। कोयम्बटूर में इसको रखा गया है प्रॉ-, प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो, अ, जो है यहाँ पर एंट्री फीस हम लोगों ने नहीं रखी है, सभी लोगों के लिए एब्सोल्युटली फ्री है प्रोग्राम में आना, सभी लोगों के लिए एब्सोल्युटली फ्री है प्रोग्राम में आना, सभी लोगों के लिए एब्सोल्युटली है प्रोग्राम में आना। और, अ, इस प्रोग्राम में आने के लिए देखिए, मैं नीचे हिंदी में पढ़ रहा हूँ। प्रिय साथियों, 2 मार्च को Radisson Blu Plaza Delhi airport New Delhi में एवोसेंट एजुकेशन प्रोग्राम के लिए पार्टिसिपेशन फॉर्म। यदि आप 2 मार्च को नई दिल्ली में एवोसेंट एजुकेशन प्रोग्राम में भाग लेने आ रहे हैं तो कृपया इस फॉर्म को भरें। इस फॉर्म को भरना अनिवार्य है, ठीक है। अब मैं आपको ये फॉर्म एक बार खोल के दिखा देता हूँ। <clears throat> I think आपका स्क्रीन चला गया सब लोगों का, तो मुझे दोबारा से करना पड़ेगा। एक मिनट, हम्म, एक मिनट सर जी। सो <clears throat> ये आपका, ये रहा आपका वो फॉर्म, कहाँ गया ये गूगल फॉर्म, ये रहा। हाँ, तो इस फॉर्म को आपको भरना है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह डिजाइन किया है, thanks to Bhavna ma'am, उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम ये डिजाइन किया है इसको। तो participation form from Evoscent education program on second March at Radisson Blu Plaza Delhi airport New Delhi. 2 मार्च को Radisson Blu Plaza Delhi airport New Delhi में एवोसेंट एजुकेशन प्रोग्राम का के लिए पार्टिसिपेशन फॉर्म, ठीक है। तो आपने ये फॉर्म भरना है, ठीक है। अपना पूरा नाम भरेंगे यहाँ पर, आप लोग सिस्टम में नए हैं या आपने जस्ट रजिस्टर्ड किया है, अभी रजिस्टर्ड किया है, यस और नो। अगर आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं, पहले से ही पुराने आप पार्टनर हैं, कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, तो आप यस कर दीजिए। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो नो कर दीजिए। अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो भी नो कर दीजिए, तो भी आप अलाउड हैं। अगर आपने कर दिया है तो भी आप अलाउड हैं। हर केस में आप लोग अलाउड हैं आने के लिए, ठीक है। उसके बाद लॉगिन, लॉगिन आईडी डालनी है, ईमेल आईडी डालनी है, यहाँ पर आपको अपनी कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, सिटी एंड स्टेट डालना है, करंट जो है करंट रैंक आपको डालना है, जो आपका रैंक है। अगर आप लोग बिल्कुल अभी अभी आप जैसे किसी पार्टनर को या फ्रेंड को लाना चाहते हैं इस प्रोग्राम को दिखाने के लिए, ठीक है ना, फ्रेंड को लाना चाहते हैं तो उसको तो आपने रजिस्टर भी नहीं किया है, तो आप रजिस्टर कर लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, सिस्टम का पार्ट हो जाएगा वो व्यक्ति भी, तो आप आराम से आएँगे तो अच्छा रहेगा। और अगर नहीं भी किया है और आप लाना चाहते हैं तो भी आप ला सकते हैं, ठीक है। करंट रैंक आपका क्या है आप ला सकते, यहाँ डाल सकते हैं। क्या आपने एवोसेंट का पैकेज खरीदा, येस और नो, ये आप बता सकते हैं आने से पहले। और कौन सा एवोसेंट का पैकेज आपने खरीदा, मतलब कितने, पचास यूनिट वाला, सौ यूनिट वाला, तीन सौ यूनिट वाला, छह सौ या बारह सौ, कोई सा भी आपने जो खरीदा है वो आप इसमें डाल सकते हैं और आप इसको सबमिट करेंगे। तो ये क्यों कराया जा रहा है, इसके पीछे, इसके पीछे रीजन है, इसके पीछे लॉजिक ये है कि लोगों को पता, कंपनी को पता लगेगा या बैकग्राउंड में लोगों को पता लगेगा कि बैकग्राउंड में लोगों को पता लगेगा कि जो है आ, मतलब कंपनी के, कंपनी में पता लगेगा कि कितने लोग आ रहे हैं पार्टिसिपेट करने के लिए, और जितने लोग आएँगे पार्टिसिपेट करने के लिए कंपनी अरेंजमेंट उसी हिसाब से करेगी। जो यहाँ मैनेजमेंट है वो अरेंजमेंट उसी हिसाब से करेगा कि इतने लोग का अरेंजमेंट होगा। और अरेंजमेंट में मैं आपको बता देता हूँ कि जो है मॉर्निंग में जब आप आएँगे तो टी और कुकीज होंगी वहाँ पर आप लोगों के लिए, और उसके बाद आफ्टरनून में लंच होगा, लंच का प्रोग्राम रहेगा। और जब इवनिंग में प्रोग्राम खत्म हो जाएगा साढ़े पांच बजे के बाद, तो फिर से टी और कुकीज की व्यवस्था है। तो आप लोगों का पूरा स्वागत है, सारे पूरे भारतीय पार्टनर, सारा इंडियन समुदाय, आप लोग आइए, प्रोग्राम को सुनिए, अपने सीईओ को लाइव देखिए, लाइव सुनिए और जानिए कि एवोसेंट अब क्यों आया है और क्या जरूरत पड़ी है इसको लाने की। तो मैं जहाँ तक मैं समझ रहा हूं, मैं समझ रहा हूं इस एवोसेंट को लाने का क्या वजह था। एवोसेंट की वजह यह थी कि एक तो सबसे पहली बात, लोगों को अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा था कि हम सेल क्या करें, क्योंकि सेल करने के लिए कुछ नहीं था, तो एवोसेंट का आना बहुत जरूरी था। दूसरा, एवोसेंट को जो है मार्केट करना बहुत ईजी है। मैं अगर आप, अब मैं, अब मैं पूरी प्रेजेंटेशन पे नहीं जा रहा हूं, लेकिन मैं अभी बहुत जल्दी दो चार दिन में ये इवेंट हो जाए दो तारीख वाला, उसके बाद हम लोग फुल बूम में हम लोग प्रेजेंटेशंस करेंगे। आप लोगों ने मेरी अभी बहुत ज्यादा प्रेजेंटेशंस एवोसेंट के ऊपर नहीं देखी होंगी, क्योंकि यहाँ इवेंट को मैनेज करना, फिर मणिपुर में मैं था और दिल्ली में काफी दिन से आया हुआ था, तो ये सारी चीजें हैं, तो इन सब चीजों को करने में थोड़ा समय लग रहा है। तो एवोसेंट को लाना मतलब मार्केट करना कितना ईजी है। आप देखेंगे दुनिया में लॉरेल, जिलेट या जो बड़ी बड़ी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज है, परफ्यूम उनका वन ऑफ द मेन हथियार है। परफ्यूम हर ज्यादातर नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज बेचती हैं, लेकिन हमारा परफ्यूम क्यों स्पेशल है? क्योंकि हम लोग उसके साथ एवोसेंट टोकन दे रहे हैं, और उस टोकन को जैसे CRU में डिलेज हुए वो चीजें आप लोग एवोसेंट में डिले नहीं देखेंगे। हालाँकि CRU भी हमारा एक बहुत अति महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है, और CRU को आप लोग अभी सक्सेस होते हुए देखा भी है आप लोगों ने। अभी पिछले एक महीने के दौरान सी ने CRU ने बहुत अच्छा मूव लिया है। चालीस पैसे तक CRU का जो लोएस्ट प्राइस आ गया था, लेकिन अभी वो तीन से चार रुपए तक भी प्राइस पहुँचा और अभी तो एंटायरली crypto market down है। अभी आपने देखा होगा रशिया और यूक्रेन के विवाद के बाद और वॉर के बाद पूरी crypto मार्केट और पूरी crypto मार्केट धड़ाम हुई है, ठीक है। तो उसमें भाई हमारी भी करेंसी नहीं बच पाती, तो उसमें आप लोगों ने देखा। लेकिन आने वाले टाइम में जैसे कि पीछे बताया गया है कि आ, अपने आर्मंड मुंड्रिक्स जो हैं उन्होंने पीछे बताया, एक मिनट, हाँ जी, तो जो आर्मंड मुंड्रिक्स हैं, आर्मंड मुंड्रिक्स हैं जो है आर्मंड मुंड्रिक्स जो पीछे उन्होंने क्या मैं भूल ही गया क्यों आर्मंड मुंड्रिक्स इतनी चीजें चल रही हैं। आर्मंड मुंड्रिक्स का नाम मैंने नाम क्यों लिया था, जरा कोई याद दिलाएगा मुझे? आ, मैं भूल गया। चलिए, तो हाँ, तो इसको ना मार्केट करना इतना इजी है क्योंकि दुनिया की बहुत सारी कंपनी जो है वो एवोसेंट प्रोडक्ट को आ, मतलब सॉरी परफ्यूम जो प्रोडक्ट है उनके पास एक बहुत मुख्य हथियार के रूप में होता है और एक बहुत अच्छे मार्जिन वाला प्रोजेक्ट है, ठीक है ना। हालाँकि हमारे पास हम हम लोग ब्रांड कॉन्शियस हैं, हमारी कंपनी ब्रांड कॉन्शियस है, वो आपने नोटिस किया भी होगा पिछले तीन से चार साल में जो लेवल कंपनी का है, जो एजुकेशन का लेवल है, जो वेबिनार सेमिनार्स का जो लेवल है, बारह भाषाओं में हम लोगों के साथ प्रोग्राम होता है वर्ल्ड में, अच्छी अच्छी कंपनीज जो भी होंगी नेटवर्क मार्केटिंग में, इतनी लैंग्वेज में मैं नहीं समझता आज तक किसी कंपनी का आप लोगों ने प्रोग्राम सुना होगा, देखा होगा। हाँ हाँ, तो आर्मंड की बात क्यों आ रही थी, तो आर्मंड मुंडिक्स ने पीछे बहुत मेहनत की है, बहुत सारा उन्होंने चीजें डेवलप की हैं। और देखिए मैं उनकी ना एक आपको मेहनत का नतीजा मैं आपको दिखाता हूं कि उन्होंने अभी क्या मेहनत करी है। ये देखिए, ये देखिए, तो ये है, ये हमारा चैनल है और इस चैनल में आप ये देखेंगे, इस चैनल को प्लीज जिसने भी ज्वाइन नहीं किया है प्लीज इस चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। अगर आप लोगों ने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया है प्लीज इस चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, है ना। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को ज्वाइन करेंगे तो ये देखिए मैं अभी आप लोगों को यहाँ पर ये लिंक भी दे देता हूँ, कॉपी लिंक मैंने कर लिया और मैं आपको लिंक दे देता हूँ। जिन लोगों ने अभी भी चैनल को ज्वाइन नहीं करा है, just a moment, just a moment, मुझे पता लगा है स्क्रीन शेयर नहीं आ रहा था और मुझे पता भी नहीं लग पाया, तो thank you बताने के लिए मुझे। तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये देखिए, यस, हाँ, तो ये देखिए, ये टेलीग्राम का हमारा ऑफिशियल चैनल है और इस टेलीग्राम के ऑफिशियल चैनल में आप ये देखिए बयालीस हजार मेंबर जो है अभी हो चुके हैं, बयालीस हजार मेंबर हमें हो चुके हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। आज सोशल मीडिया की प्रेजेंस ना कंपनी को बहुत ज्यादा मतलब मतलब बहुत ज्यादा आगे ले जा रही है। और सोशल मीडिया यानी टेलीग्राम और ट्विटर पर हम लोग आ चुके हैं आज के डेट में, और आप देख रहे हैं ये मात्र एक से सवा महीने, डेढ़ महीने के अंदर, अभी तो काफी मैक्सिमम लोग ज्वाइन हो चुके हैं जो लोग टेलीग्राम को यूज करते हैं या लोगों तक बात पहुँच चुकी है। तो इस बयालीस हजार की एक्टिव लोगों को देखकर, और देखिए 2423 लोग ऑनलाइन है, ये भी एक बड़ी बात है, मतलब ये ये आर्टिफिशियली क्रिएट करा हुआ नहीं है। तो इंटरनेशनल जो समुदाय है ना, ये सब चीजों को बहुत नोटिस करता है। इंटरनेशनल जो हमारा जो कम्युनिटी है, जो crypto कम्युनिटी है, जो जो crypto कम्युनिटी है ना, ये बहुत नोटिस करता है ये चीज कि कि मतलब कौन सी कम्युनिटी कितनी एक्टिव है, वहाँ पर सिर्फ नंबर ऑफ यूजर दिखाने के लिए तो नहीं करे गए हैं, कितना इंटरेक्शन हो रहा है उनका आप, आपस में, ठीक है ना। ये चीजें बहुत नोटिस की जाती हैं जो है विश्व की बरादरी के, मतलब विश्व की जो बरादरी है वो इस चीज को बहुत नोटिस करती है। तो जो क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं उनकी निगाह रहती है इन टेलीग्राम्स ग्रुप पे, और वो लोग टेलीग्राम्स के जो एडमिन होते हैं उनको अपने आप कॉन्टेक्ट करते हैं कि आपकी कम्युनिटी इतनी एक्टिव है, हम आपके कॉइन्स को अपने एक्सचेंज पे लेना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि आप जो है हमारे एक्सचेंज पे आए और हमारे एक्सचेंज पे आकर अपने कॉइन को लिस्ट करें। तो आने वाले टाइम में आप CRU और UNTB को और दूसरे तीसरे चौथे एक्सचेंज पे देखेंगे। और आर्मन ने बहुत पहले ये वाली बात कही थी, शायद एक से डेढ़ महीना पहले ये वाली बात कही थी कि हम लोग बहुत जल्दी हर एक महीने के अंदर, हम लोग हर हर एक महीने के अंदर आप लगभग एक से दो एक्सचेंज पे हमें आप एंट्री होते हुए देखोगे, ठीक है ना। तो आप आर्मन मुंडिस को की ये बात को बहुत सीरियसली लीजिएगा और हम लोग को you CRU और UNTB की भी आगे लिस्टिंग और एक्सचेंज पे देखेगी। तो हाँ, ये बात इससे शुरू हुई थी कि आर्मन ने बोला था, बताया था कि, और आंधे सर ने भी ये वाली बात बोली है कि जितना मेहनत हमें CRU को, CRU को लेके आने में हुई है हम लोगों से, ठीक है ना, उतनी मेहनत, उतनी मेहनत हमें इसमें नहीं करनी पड़ेगी। उसके बहुत सारे रीजन है। एक तो ये प्रोडक्ट बहुत इजीली सेलेबल है, ये प्रोडक्ट एजुकेशन इतना इजीली सेलेबल नहीं था, ये प्रोडक्ट बहुत इजीली सेलेबल है। ऑलरेडी इस प्रोडक्ट के करोड़ों करोड़ों अरबों जो है कंज्यूमर्स ऑल ओवर वर्ल्ड है। परफ्यूम किसको पसंद नहीं है, सुगंधित स्मेल किसको पसंद नहीं है, ठीक है ना। और ये ब्रांडेड परफ्यूम है क्योंकि रेमन बिहार एक दुनिया में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, हम लोग उसको साथ में लेकर आए हैं, ठीक है। और हम लोगों की जो कार्य योजना है बहुत जल्दी बहुत बड़ा मार्केट ग्रैब करने की है, क्योंकि हम लोग ऐसा जरूरी नहीं है कि हम लोग अपना खुद का प्लांट सेटअप करेंगे। हम लोग जो बड़े-बड़े ब्रांड्स मार्केट में बैठे हैं उनके साथ टाई अप करके हम उनके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को अपने साथ अपना, अपना जो फॉर्मूला, हमारा जो एसेंस है, जो रेमन बिहार का जो फॉर्मूला और एसेंस जो उन्होंने बनाया हुआ है, उसको, उसको देके, उस फॉर्मूला को देकर हम लोग एक्सक्लूसिवली अपना परफ्यूम हम डिजाइन कराएँगे और हम उसको करेंगे। एक्सक्लूसिवली मार्केट जो है उसको एवरेज करेगा, ठीक है ना, एवोसेंट परफ्यूम को। सो, तो ये बड़ा इजी प्रोडक्ट है मार्केट करने के लिए। और जैसे CRU को आने में थोड़ा सा समय लगा, आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया, एवोसेंट को ऐसा समय नहीं लगेगा क्योंकि पिच तैयार है, ग्राउंड तैयार है, सारा मैनेजमेंट तैयार है, ठीक है।
यूनिटेक्स हमारे पास तैयार है, क्रिप्टो यूनिट ब्लॉकचेन हमारे पास तैयार है। हम 10 चरण के बाद आप इसे बहुत जल्दी देखेंगे, 10 चरणों के बाद इसे मार्केट में लॉन्च हुए हुए, ठीक है। और अभी आर्मंड मुंडिक्स ने कल क्लोज मीटिंग करी थी और उस क्लोज मीटिंग में बताया था कि P to B and B to B exchange जो है वो हम लोग उसके साथ आ रहे हैं और हमारा CRU,UNTB आपको पी टू बी और बी टू बी एक्सचेंज पे बहुत जल्दी आप लोगों को दिखने वाला है, ठीक है ना। तो बहुत सारी गुड न्यूज एक साथ आ रही हैं, ठीक है। और देखिए इस गुड न्यूज को मेरे से मत सुनिए, मैं ये चाहता हूं इस गुड न्यूज को आप अपने सीईओ से, ऑनरेबल सीईओ से, मिस्टर एंड्रिय फेडरोविच खोवरतोव, उनके थ्रू, उनके श्रीमुख से डायरेक्ट सुनिए। दिल्ली में आइए, दिल्ली के प्रोग्राम में आइए, सब लोगों को लाइए, ठीक है। लेकिन मैंने जो आपको प्रोसेस बताया है इसमें चैट में दिया भी हुआ है, भावना मैम ने इसको शेयर किया है, ये गूगल फॉर्म है, इस फॉर्म को करिए ताकि कंपनी को पता लग पाए, लोगों को पता, मैनेजमेंट को पता लग पाए कि इतने नंबर ऑफ पीपल आ रहे हैं और उनकी व्यवस्था करनी है, ठीक है ना। तो ये था। बाकी <clears throat> जो हमारा टॉपिक था मैं उसको एक बार और देख लूं जरा। हाँ, तो अबाउट एवोसेंट इवेंटी ये मैंने आपको बताया, how to participate in New Delhi event ये मैंने आपको बताया कि उस फॉर्म के थ्रू आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। और इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस इवेंटी की अटेंड करने की तो यही है दोस्तों कि <clears throat> आप इस प्रोडक्ट को अपने खुद से जान पाएंगे। और मैं आपको एक चीज बताऊं, एक बहुत बारीक चीज बताता हूं आपको ना, बहुत हिट करेगी ये चीज, आपको समझ में आएगी सभी लोगों को। देखिए हम लोग जब क्लोज मीटिंग में सुनते हैं तो वहां पर क्या होता है, रशियन की, रशियन का रूम अलग होता है, हिंदी रूम अलग होता है, इंग्लिश रूम अलग होता है, ठीक है ना, और वियतनामी रूम अलग होता है, ठीक है, और सारे रूम अलग अलग होते हैं वहां पर, है ना। और हम लोग उन रूम के अंदर एंटर करते हैं और जो चीज रशियन में बोली जाती है, मान लीजिए आंद्रे सर बोल रहे हैं, रशियन में बोली जाती है, वो हमारे कानों में, हमारी हिंदी में या इंग्लिश में उनमें पड़ती है। तो कई बार हम चीजें सुनते हैं और उसको इतनी देर में विजुअलाइज करते हैं कि वो नेक्स्ट सेंटेंस आ जाता है, तो हम उस पर कंसंट्रेट नहीं कर पाते। लेकिन यहां पर एक बहुत अच्छी बात यह रहेगी कि यहां पर हमारे साथ जो है, जैसे आंद्रे सर रशियन में बोलेंगे, उसको रशियन में बोलने के बाद वहां पर हमारे जो डेनिस हैं, जो इंग्लिश के ऑफिशियल ट्रांसलेटर हैं, हैंड टू हैंड वो बोलेंगे। तो जितने लोग इंग्लिश समझते हैं, मेजॉरिटी ऑफ लोग इंग्लिश समझते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आज इंग्लिश कोई अछूती भाषा नहीं है, तो मेजॉरिटी लोग इंग्लिश में उसको हैंड टू हैंड उसको समझेंगे, उनको टाइम मिलेगा इतनी देर में जब वो अपना सेंटेंस पूरा करेंगे, उसके बाद साक्षी मल्होत्रा जो है उसके कंप्लीट होने के बाद बोलेंगी, क्योंकि यहां पर ट्रांसलेशन डिवाइस वाला सिस्टम नहीं है। यानी पहले एक स्पीकर बोलेगा, यानी मिस्टर एंड्री हावरतोव बोलेंगे, उसके बाद दूसरा स्पीकर बोलेगा यानी डेनिस बोलेंगे इंग्लिश में, और उसके बाद तीसरा स्पीकर बोलेगा यानी साक्षी मल्होत्रा या जो हरमीत सिंह जो हमारे सरदार जी हैं वो बोलेंगे, ठीक है ना, वो बोलेंगे। तो आप लोग को, आप लोग इसमें बेटर अंडरस्टैंडिंग बना पाएंगे, आप लोग बेटर अंडरस्टैंडिंग बना पाएंगे।
कि वो जो बोल रहे हैं। और उसके अलावा आप लोगों को नोट्स के लिए जो है आप लोग नोट्स जरूर बनाइएगा, जो भी वो लोग बता रहे हैं उसको एक एक पॉइंट को नोटिस कीजिएगा। मेरी आपसे अभी से रिक्वेस्ट है कि कोशिश कीजिएगा अपने मोबाइल फोन को उस समय हम लोग टच ना करें, क्योंकि मोबाइल फोन हमारा जो है उस समय ध्यान हंड्रेड परसेंट इधर उधर भटकाता है, क्योंकि आंद्रे सर के मुँह से सारी बातें लाइव सुनना ये अपने आप में एक बहुत अलग अनुभूति होगी, बहुत अलग आ, मतलब एक एक्सपीरियंस होगा। तो उस समय जो भी चीजें आंद्रे सर बताएँगे उसको नोटिस कीजिएगा, उसको पहले इंग्लिश में सुनिएगा और उसको इंग्लिश में सुन के हिंदी में सुनिएगा। मैं ये क्यों कह पा रहा हूं, क्योंकि मणिपुर में जब हम लोग गए तो मणिपुर में वहाँ पे सिर्फ हमें इंग्लिश में ही मौका मिला, वहाँ पे हमें सिर्फ इंग्लिश में ही मौका मिला। क्यों? क्योंकि आंद्रे सर जैसे बोल रहे हैं उसके बाद इंग्लिश में बोला डेनिस ने, और डेनिस के बोलने के बाद जो वहाँ पर मणिपुरी ट्रांसलेटर उन्होंने मणिपुरी में बोला। तो ना तो मेरे को रशियन आती है ना मेरे को मणिपुरी आती है, मेरे को सिर्फ इंग्लिश समझ में आती है, तो मैंने उस हिसाब से नोट्स बनाए, ठीक है ना। तो मैं तब भी आराम से बना पाया क्योंकि तीन लोग जब बोल रहे थे तो समय का गैप ले रहे थे, जिसकी वजह से मैं नोट्स बना पाया। तो मैं ये अपना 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 पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि आप लोग यहाँ पर दो लैंग्वेज में समझ पाएँगे, हिंदी और इंग्लिश, और आप इजीली अपने नोट्स बना पाएँगे। और जब नोट्स बनाएँगे, और देखिए दोस्तों, जब तक नहीं सुनेंगे, जब तक एजुकेट नहीं करेंगे अपने आप को, तब तक आपको चीजें समझ में नहीं आएँगी। तब तक आपको यही लगेगा कि यार ये फिर नया शिगुफा आ गया और एक फिर ऐसा हो गया वैसा हो गया, ठीक है ना। आप लोगों के दिमाग में नकारात्मक सोच आएगी जब तक आप अपनी ड्यू डिलिजेंस नहीं करेंगे, जब तक आप पढ़ाई नहीं करेंगे, ठीक है। एवोसेंट जो CRU को हमें डिले हुआ आने में, हालाँकि CRU वाले लोग भी आज कम सक्सेसफुल नहीं है। जिन लोगों ने first stage, second stage, third stage में, फोर्थ स्टेज में CRU लिया था, दस पैसे की चीज बीस, दस पैसे, बीस पैसे, तीस पैसे, चालीस पैसे की चीज आज चार रुपए, पाँच रुपए तक आपने अभी एक्सपीरियंस करी है। और अब ये सफर रुकने वाला नहीं है, क्योंकि डिफरेंट एक्सचेंजेस पे हम लोग की आ, मतलब एंट्री चल रही है। अभी पिछले महीने आपने लोकल ट्रेड में देखा था, ठीक है। अब आप पी टू पी और बी टू पी की बात हो रही है, धीरे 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 आप और एक्सचेंज पे आप हमें देखते जाएँगे, तो प्राइसेस तो कभी नीचे नहीं आने वाले हैं। और एक मास्टर स्ट्रोक मैं आपको बताता हूँ, आप लोग अगर इसको अंडरस्टैंड करें और मुझे चैट पर लिख के दें। देखिए, हालाँकि मैं इस पर भी कह नहीं सकता, लेकिन मुझे लगता है कंपनी को आने वाले कुछ महीनों के अंदर, आने वाले कुछ महीनों के अंदर मैं आपको एक सिर्फ एक एग्जांपल बताता हूँ कि CRU का प्राइस किस लेवल पर जा सकता है। आप इमेजिन करिए, अभी आप लोग जो अभी जो हम लोग पैकेज खरीद रहे हैं एवोसेंट के बैक ऑफिस में जाकर, CRU एवोसेंट के टैब में जाकर हम लोग जो CRU के, सॉरी एवोसेंट के पैकेजेस खरीद रहे हैं, वो हम कैसे खरीद रहे हैं? इंडियन बैंक अकाउंट है, ग्लोबल यूनिट पे है, बिटकॉइन है, इथेरियम है, लाइट कॉइन है, यूएसडीटी टीआरसी ट्वेंटी है, यूएसडीसी सॉरी और यूएसडीटी ईआरसी ट्वेंटी है, ठीक है। कल की डेट में इमेजिन कीजिए, अगर कल की डेट में इमेजिन कीजिए अगर कंपनी सपोज CRU को ऑप्शन दे देती है, यानी CRU से आप इसको खरीद पाए तो हालाँकि ऐसी अभी कोई योजना नहीं है, क्योंकि कंपनी को अभी पेमेंट चाहिए, कंपनी को प्रोडक्शन यूनिट्स लगानी है, सबको, इसकी अभी कोई योजना नहीं है, ठीक है, हालाँकि कोई योजना नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि CRU हमारे पास एक यूटिलिटी टोकन है। यूटिलिटी मतलब जिसकी उपयोगिता है, ठीक है ना। तो ये यूटिलिटी टोकन कितना बड़ा कमाल कर सकता है। कंपनी कल, कल की डेट में अगर बहुत सारे ऑप्शंस के साथ हमें, यानी ग्लोबल यूनिट पे, Indian bank account, bitcoin, Ethereum, Litecoin और USDT, TRC twenty, USDT, ERC twenty के साथ साथ CRU का ऑप्शन भी दे दे। और मजे की बात है, मजे की बात है, जितने भी ये ऑप्शंस हैं इन सब में 2 से 3% का चार्ज लगा दे, यानी ग्लोबल यूनिट पे और Indian bank, bitcoin, Ethereum, Litecoin, USDT, TRC twenty, USDT, ERC twenty, इन पर 3% का चार्ज लगा दे। अगर आप इससे अगर एवोशन का पैकेज खरीदते हैं तो 3% का चार्ज देना पड़ेगा और CRU से कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। ये मेरा एक, ये, ये मेरी एक सोच है। अगर इस तरह से कंपनी कर दे, ठीक है, इस तरह से कंपनी कर दे तो क्या होगा, उसके परिणाम क्या होंगे, उसके परिणाम क्या होंगे, उसके परिणाम ये होंगे, उसके परिणाम ये होंगे, उसके सुखद परिणाम ये होंगे। एक सेकंड होल्ड कीजिएगा मैम, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको ना ओपन फॉर ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये वेटिंग रूम को आप एनेबल कर दीजिए, वेटिंग रूम को आ, मतलब डिसेबल कर दीजिए। मैं इसको अपने पास से करने की कोशिश करता हूँ, जस्ट अ मिनट फ्रेंड्स, एक minute, okay right. So friends, हाँ, तो आप इमेजिन कीजिए अगर CRU से पेमेंट एक्सेप्टेड होने लगेगा तो क्या होगा, क्या होगा? लोग CRU खरीदेंगे कहां से? यूनिटेक्स से, कहां से? पीयर टू पीयर, कहां से? P to P, B to P जो आने वाला है, कहां से? लोकल ट्रेड से, और आने वाले टाइम में और एक्सचेंजेस से, ठीक है, खरीदेंगे। तो जब खरीदेंगे, क्यों, क्यों खरीदेंगे? क्योंकि 3% का जो चार्ज ग्लोबल यूनिट पे, Indian bank account, bitcoin, Ethereum, Litecoin, USDT, USDT, TRC twenty, ERC twenty में जा रहा है, CRU से पेमेंट करने में नहीं जाएगा और हम लोग CRU में पेमेंट कंपनी को कर पाएंगे। मान लीजिए किसी को 600 डॉलर का पैकेज लेना है, 1200 डॉलर का पैकेज लेना है, तो 1200 डॉलर मूल्य का CRU, यूनिटेक्स एक्सचेंज से खरीदा या P to P, B to P से खरीदा या लोकल ट्रेड एक्सचेंज से खरीदा या आने वाले और एक्सचेंज से खरीदा और कंपनी के बताए हुए वॉलेट पर पेमेंट कर दिया। जैसे हम यूएसडीटी टीआरसी ट्वेंटी भेज रहे हैं या बिटकॉइन, इथेरियम, लाइटकॉइन भेज रहे हैं, ऐसे CRU हमने भेज दिया। तो उससे क्या होगा, मार्केट से जब CRU की खरीद होगी तो CRU की प्राइस अनावश्यक रूप से ताबड़तोड़ बढ़नी शुरू हो जाएंगी, और जब ताबड़तोड़ बढ़नी शुरू हो जाएंगी तो हमारा कॉइन पीछे क्यों नहीं लिस्ट हो रहा था? आर्मंड मुन्निक्स ने बताया था क्लोज मीटिंग में, आंद्रे हवतो सर ने बताया था क्यों नहीं लेना चाह रही थी दूसरी एक्सचेंजेस, क्योंकि हमारा प्राइस CRU का 14, 13, 12, 13, 10, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 40 पैसे, 30 पैसे तक पहुंच गया था। इसकी वजह से कोई भी, सब लोग उसको शिट कॉइन बता रहे थे कि यार इसकी तो प्राइस नीचे टूटती जा रही है, हम इसे अपने एक्सचेंज पे लेंगे तो हमारी कम्युनिटी खराब हो जाएगी। मैंने आप लोगों को पीछे एक्सप्लेन किया था इस चीज के ऊपर, हमारी यानी कंपनी की, उस एक्सचेंज की कम्युनिटी खराब हो जाएगी, क्योंकि हम लोग क्या करेंगे, वहां जाकर भी सेल कर देंगे सब लोग और वहां के लोग खरीद लेंगे, तो मरेंगे कौन, वहां की कम्युनिटी। लेकिन जब हमारी प्राइसेस बढ़ती जाएंगी, क्योंकि जैसे कंपनी मैंने आपको बताया CRU में जब पेमेंट एक्सेप्ट होना शुरू हो जाएगा CRU में पेमेंट कंपनी अगर कर देती है इसको आने वाले कुछ महीनों के अंदर, CRU में अगर पेमेंट एक्सेप्ट हो जाता है, ठीक है, हालाँकि इस पे कोई चर्चा नहीं हुई है, कोई मेरी बात नहीं है, लेकिन मैं अपना एक माइंडसेट बता रहा हूँ। अगर आने वाले टाइम में कंपनी से CRU में पेमेंट एक्सेप्ट कर देती है और उस पर कोई चार्ज भी नहीं लगाती है, यानी बिटकॉइन इथेरियम में चार्ज लगता है और इस पर कोई चार्ज भी नहीं होता है, तो क्या होगा? सब लोगों की मजबूरी बन जाएगी CRU से खरीदना। लोग CRU मार्केट से खरीदेंगे, एक्सचेंज से खरीदेंगे और कंपनी को वॉलेट में भेजेंगे, CRU का price boom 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 करता जाएगा। सोचिए, और उसके बाद जब CRU का प्राइस बूम करता जाएगा तब क्या होगा? सारे एक्सचेंज हम पे लपकेंगे कि भाई ये जो, ये जो, ये जो CRU है, ये जो कॉइन है या UNTB है, इसकी तो प्राइस बढ़ती जा रही है, हमारे एक्सचेंज में क्यों नहीं है? वो लोग हमें खुद से कांटेक्ट करेंगे, खुद से आगे बढ़ के कांटेक्ट करेंगे और CRU को लिस्टिंग कराएँगे, अपने यहां कराएँगे। यानी हमें जो इतनी मशक्कत करनी पड़ रही है कि टेलीग्राम बना, लोकल ट्रेड से टाई अप कर, उनके स्टेकिंग प्रोग्राम में, रेफरल प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस कर, ये कर वो कर, कुछ नहीं करना पड़ेगा, ताबड़तोड़ चीजें डेवलप होती चली जाएँगी। ठीक है, तो believe me, sky is the limit. किसी के पास ऐसी चीज नहीं है। हमें, हम अंदर के जो लोग हैं ना, इनसाइडर कम्युनिटी, इनसाइडर ट्रेडिंग जिसे बोलते हैं, हम अंदर के लोगों को यह बात पता होगी कि CRU का रेट तो अब नेक्स्ट लेवल पे जाने वाला है। जैसे ही CRU का इस तरह का उपयोग आएगा, CRU का इस तरह का उपयोग अगर आएगा हमारी कम्युनिटी के बीच, तो जो है CRU का प्राइस भागेगा ही भागेगा। तो हम लोग और आप लोग क्या करेंगे, मार्केट से चाहे दस रुपए का मिल रहा हो, चाहे बीस रुपए का मिल रहा हो, चाहे पचास रुपए का मिल रहा हो, हर आदमी CRU को इकट्ठा करके अपने वॉलेट में भरना शुरू कर देगा और स्टेकिंग पे डाल देगा। स्टेकिंग पे डालेगा, WCRU में तो कन्वर्ट नहीं कर सकते क्योंकि तो फीस महँगी हो गई है, लेकिन स्टेकिंग पे डालेगा तो फ्री में UNTB भी मिलेगा उसे, और CRU तो होगा ही आपके पास, उसकी प्राइस बढ़ रही होगी। तो सोचिए कितने स्मार्ट मूव्स हम लोग बना सकते हैं, लेकिन इसमें अभी समय लगेगा। क्यों? क्योंकि सोच के देखिए, अगर CRU कंपनी ऐसा कर देती है, CRU का प्राइस बहुत बूम कर जाएगा, हो सकता है दस बीस पचास सौ रुपए तक ऊपर पहुँच जाए। लेकिन अब कंपनी को तो पैसा चाहिए था ना भाई, क्योंकि पैसा क्यों चाहिए था? प्रोजेक्ट लगाने के लिए। अब कंपनी ने CRU लेकर अपने पास इकट्ठा कर लिया। अब कंपनी अगर उस CRU को मार्केट में सेल करती है और उसको लिक्विडेट करके उस पैसे से, लिक्विड पैसे से ही तो फियाट मनी में कन्वर्ट करती है, और फियाट मनी को कन्वर्ट करके अगर वो प्रोजेक्ट लगाती है तो उन्हें फिर CRU गलाना पड़ेगा, और CRU गलाएगी तो मार्केट में जाके डालना पड़ेगा, मार्केट में डालना पड़ेगा तो CRU का प्राइस नीचे बैठ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए जब तक कंपनी को समुचित, समुचित संख्या में कंपनी के पास पैसा नहीं आ जाता है, यानी जितना प्रोजेक्ट लगाने के लिए पैसा चाहिए फर्स्ट स्टेज, या ये हो सकता है फर्स्ट स्टेज में हो, सेकंड स्टेज में हो, थर्ड स्टेज में हो, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, जब तक कंपनी के पास पूरा पैसा नहीं आ जाता है, शायद कंपनी तब तक इस तरह की चीज नहीं लाएगी मार्केट में। और जब एक बार ये मार्केट में आ जाए, ये एक बार मार्केट में आ जाए, आप बिलीव कीजिएगा, आप बिलीव कीजिएगा कितनी ज्यादा उसके अंदर लोग बढ़ेंगे, कितने ज्यादा जो है CRU का पोटेंशियल बढ़ेगा। CRU का पोटेंशियल बढ़ेगा तो UNTB का प्राइस बढ़ेगा, क्योंकि बोथ आर इंटरकनेक्टेड, ठीक है ना, बोथ आर इंटरकनेक्टेड।
तो आप देखिए कितना अच्छा, कितना बड़ा मूव होगा कंपनी का। तो हम लोग ऐसे सिस्टम के साथ हैं। एंड दूसरी बात, जो ये चीजें हो रही है ना, जो ये आपको मैं बता रहा हूं, जो एवोसेंट टोकन को लाया जाएगा, एवोसेंट टोकन को लाया जाएगा तो ठीक 10 महीने बाद ये ट्रेडिंग पे आ जाएगा। CRU में हमें इंतजार करना पड़ा मार्च 2019 से आज की हम बात करें, वैसे तो आ गया था हमारा ये प्लेटफॉर्म पे यूनिटेक्स पे तो लगभग 7-8 महीने पहले, है ना, अगर मैं if I am not wrong 7-8 महीने पहले आ गया था। लेकिन आप लोग इसकी प्राइस इसकी डामाडोल डामाडोल कम ज्यादा कम ज्यादा बहुत कम, और फिर अब उठना शुरू हुई, अब आपने देखा। लेकिन एवोसेंट क्योंकि पूरी तरह से चरणबद्ध तरीके से कंपनी प्रॉपर तरीके से काम करेगी, कंपनी के पास आज के टाइम में लोकल ट्रेड से पार्टनरशिप है, आज के time P to B, B to B से पार्टनरशिप है, कंपनी के पास आज के टाइम जो है यूनिटेक्स एक्सचेंज है, क्रिप्टो यूनिट ब्लॉकचेन है, ग्लोबल यूनिट पे है, कंपनी के पास पूरी बैकग्राउंड, पूरी लिमिट, पूरी सब कुछ ना पिच तैयार है। तो इसको लाकर और इसको सक्सेस करने में कंपनी को ज्यादा समय नहीं लगेगा। इसीलिए मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि देखिए बहुत सारी चीज मैंने भी सुनी मणिपुर में, है ना, और मणिपुर में मेरा पर्पस यही था, मैंने मणिपुर में आना जाना करा, बीस हजार रुपए आने जाने में खर्च हो गए, पैसे की तंगी मेरे पास भी आज के डेट में, ठीक है ना। तो क्यों सुना? क्योंकि मैं जब फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन लूंगा, उससे फिर एग्जाम्पल्स क्रिएट करूंगा, उससे नोट्स बनाऊंगा और वो नोट्स आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, वही तो मैं कर रहा हूं, ठीक है ना। तो मेरे को कोई स्पेशल चीज नहीं बताई जा रही है, वही चीज आप आंद्रे सर से सुनने वाले हो, ठीक है। लेकिन जो चीज मेरे दिमाग में आइडियाज आए हैं, जो मैंने सुना है, वही चीज जब आप आंद्रे सर को लाइव सुनोगे तो आपको वही सारे आइडियाज आपको आएंगे, ठीक है ना। तो ये है, तो मैंने जो आपको ये बताया, CRU का जो बताया कि ऐसा हो सकता है और अगर ऐसा इंप्लीमेंट हो गया तो कितना अच्छा रहेगा। अगर आपको ये चीज समझ में आई है सब लोगों को, तो प्लीज सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है प्लस हंड्रेड दीजिए चैट में, प्लस हंड्रेड। अगर सबको समझ में आई है तो सब लोग प्लीज प्लस हंड्रेड का, अ, साइन दीजिए, ताकि मुझे भी समझ में आए कि आप लोगों ने कितने लोगों को आपको समझ में आया है। और अगर इसमें आपको डाउट लग रहा है, ठीक है ना, तो माइनस हंड्रेड दीजिए कि अगर आप लोग नहीं इत्तेफाक रखते हैं इस स्ट्रैटेजी से या इस, अ, से, इस बात से, तो आप लोग माइनस हंड्रेड दीजिए ताकि मुझे पता लगे कि आप लोग क्या सोचते हैं। ओके, सब लोग सेटिस्फाइड है। चलिए, तो यहां लगता है कि मैं जो समझा, मैं जो समझाना चाहता हूं वो मैं समझाने में कामयाब हुआ, इसलिए मैं कह रहा हूं। पहली बात, एवोसेंट में पार्टिसिपेट सभी कीजिए। और अब मैं आपको एक और चीज बहुत बारीक पॉइंट बताता हूं। एवोसेंट में अभी फिलहाल आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, सभी लोगों को कमीशंस आ रहे हैं, ठीक है, सभी लोगों को कमीशंस आ रहे हैं, इवन उन व्यक्तियों को भी आ रहे हैं जिन लोगों ने अभी एक भी पैकेज नहीं खरीदा है, उनको भी दे रही है कंपनी अभी, ठीक है। आप लोगों ने शायद एक्सपीरियंस किया होगा, ठीक है। लेकिन उसके बाद 31 मार्च के बाद जिसने कम से कम 50 यूनिट की या 100 यूनिट की खरीद करी होगी, 50 यूनिट की खरीद करी होगी, उसी पे कमीशन आएँगे। और उसके बाद आपकी जो रैंक है, अभी आपकी रैंक डाउन नहीं हुई है, मैं आपको सब लोगों को बता दूँ, हम सब लोगों की रैंक्स पुरानी ही है। हम लोगों की रैंक, जैसे मेरी रैंक टॉप मैनेजर के अकॉर्डिंग मेरे को कमीशन आ रहे हैं, ठीक है, या जो यहाँ पर जो भी लोग हैं, ठीक है, ये जो भी लोग हैं, है ना, एक सेकंड, ये मेरे को प्लीज मैं ना, आप लोग मेरे को डायरेक्ट मैसेजेस कर रहे हैं, आप लोग क्या करिए, ये नीचे जहाँ पर मैसेज टाइप करते हैं उसके ऊपर ना टू लिखा हुआ है, टू में ना आप जब क्लिक करेंगे तो एवरीवन इन मीटिंग का ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक कर लेंगे तो आप जो मैसेज करेंगे वो सारे लोगों को दिखाई देगा। अभी क्या हो रहा है, ज्यादातर लोग मेरे को ही मैसेज कर देते हैं, तो मेरे को मैसेज करके फायदा नहीं है क्योंकि वो सारी पब्लिक को दिखाई नहीं दे रहा आप लोगों का मैसेज, ठीक है ना। तो एवरीवन पे कर लीजिए, ठीक है। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था, मैं आपको बता रहा था, क्या बता रहा था, मैं तो यही भूल गया, क्या बता रहा था, मुझे कोई याद दिलाएगा? हाँ हाँ, तो हाँ ये बता रहा था कि आप अगर एवोसेंट का अगर पैकेज खरीद लेते हैं अभी, तो देखिए आप लोग 31 तारीख के बाद आपको अपनी रैंक्स रिक्वालीफाई करनी है। अगर आप अपनी रैंक्स को रिक्वालीफाई नहीं करेंगे तो आपको अपनी रैंक के हिसाब से कमीशन नहीं आएगा। मान लीजिए मैंने क्या करा, मैं नीचे से कमीशन तो कमा रहा हूं, ठीक है, और मैंने अपने को, यानी मैंने अपना खुद का पैकेज नहीं लिया। अब मान लीजिए मेरे तो सात आठ डायरेक्ट हैं फ्रंट में, अब मेरे में सात आठ डायरेक्ट में चार डायरेक्ट ने क्या करा, इन द मीन टाइम वो एजेंट, मेरी रैंक भी एजेंट है और उनकी रैंक अभी पार्टनर है, मान लीजिए, ठीक है, मेरी रैंक अभी एजेंट है, मेरी रैंक भी पार्टनर है। और मैंने क्या करा, मैंने अपनी स्वयं की आईडी पर स्वयं का एजेंट के लिए मिनिमम 200 चाहिए होता है, तो यहाँ पर 200 का पैकेज नहीं 300 का है, तो मैंने 300 का पैकेज नहीं खरीदा, या 600 का कंसल्टेंट के लिए 500 चाहिए था, यहाँ पर 600 का पैकेज है, मैंने स्वयं के लिए 600 का पैकेज नहीं खरीदा, लेकिन मेरे जो डायरेक्ट है उन लोगों ने खरीद लिया, तो उनसे जो फौरी तौर पे मेरे को 8% कमीशन आना है वो तो मुझे आ गया। लेकिन 31 मार्च के बाद जो मेरी रैंक बननी चाहिए थी, क्योंकि मेरे नीचे 1 2 3 4, चार एजेंट बन अगर जाएँगे तो मेरे को कंसल्टेंट रैंक और मेरे अचीव हो जाएगी। कब होगी? जब मेरे चार, दो डायरेक्ट, दो डायरेक्ट एजेंट या दो इनडायरेक्ट, तीसरी चौथी लाइन में डेप्थ में भी अगर मेरे इनडायरेक्ट एजेंट होते हैं तो मेरी कंसल्टेंट रैंक हो जाएगी। लेकिन कंसल्टेंट रैंक के लिए मेरा अपना निजी निवेश भी तो होना चाहिए कम से कम 500 डॉलर का। तो मैंने अगर सिर्फ नीचे से कमीशन खाता जा रहा हूं और मैं उस कमीशन से अपने पैकेज को अपग्रेड नहीं कर रहा हूं, ठीक है, तो आने वाले टाइम में क्या होगा, मेरी रैंक भी एजेंट ही या पार्टनर ही रह जाएगी और मेरे नीचे वाले चारों लोग एजेंट बन जाएँगे और उनके नीचे वाले भी रैंक सबकी बढ़ती जाएगी और मेरे पे कमीशन आना बंद हो जाएगा। मेरे से नीचे से कमीशन आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। इसीलिए मुझे क्यों बताया जा रहा है बार बार कि फ़र्स्ट लेवल अभी चल रहा है, पहला चरण चल रहा है, फ़र्स्ट फ़ेज़ चल रहा है, इसमें अपना पैकेज को परचेस कर लीजिए। पैकेज को परचेस कर लूँगा, कर लेंगे तो आपको जैसे मार्च 2019 में CRU का जो आपको बेहतरीन वाला मौका मिला था, बहुत ना के बराबर पैसे में आपने अच्छे खासे टोकन्स आप लोगों के पास थे, वो वाले उस लेवल के आपको रेट्स आज के रेट में मिल जाएँगे। एक तो वो वाला फ़ायदा मिलेगा आपको, पहला फ़ायदा। दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि जब नीचे से, जब आप, हाँ, दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा जब आप थोड़ा सा काम करेंगे और आप अपने, अपनी रैंक को दोबारा इंप्रूव करेंगे तो जैसे ही एजेंट बनेंगे आपको दस हज़ार टोकन गिफ्ट में मिल जाएँगे। उसके बाद आप नीचे आपके चार एजेंट हो गए, दो डायरेक्ट और दो तीसरी चौथी पांचवी लाइन में इनडायरेक्ट डेप्थ में अगर एजेंट बन जाते हैं तो आपका कंसल्टेंट बन जाएगा और आपका पाँच सौ डॉलर के आपने ले मतलब आपने पैकेज ले रखे हैं। पाँच सौ या यहाँ पर तो हमारे पास छह सौ का पैकेज है, या आपने छह सौ भी ले रखा है, या आपने क्या करा तीन सौ ले लिया और सौ सौ के दो ले लिए। अगर कोई छह सौ नहीं लगाना चाहता है तो तीन सौ का एक पैकेज ले ले और सौ का और सौ का एक एक पैकेज ले ले, ठीक है। तो आपके पाँच सौ का पैकेज हो गया, तो आपने पाँच सौ का पैकेज ले लिया। अब पाँच सौ का पैकेज लेने के बाद और आपके चार एजेंट बनने के बाद आपका कंसल्टेंट रैंक भी बन गया। तो कंसल्टेंट रैंक बनते ही आपको क्या फ़ायदा होगा, आपको पैंतीस हज़ार टोकन मिलेंगे। चूँकि आपको दस हज़ार पहले मिल चुके हैं तो आपको दस हज़ार, पैंतीस हज़ार और दस हज़ार का डिफरेंस यानी पच्चीस हज़ार टोकन आपको और मिलेंगे, ठीक है, ठीक है। तो आप अब यहाँ पर कंपनी ने एक बहुत स्मार्ट मूव खेला है। पहले कंपनी क्या करती थी, आप नीचे से CRU के पैकेज दिलवाते थे, आपको CRU रेफरल में मिलता था, ठीक है। अब आपको रेफरल में नहीं मिलेगा, अब आपको रैंक क्वालिफाई करनी पड़ेगी। अब आपको you have to qualify your rank. आप एजेंट बनेंगे दस हज़ार टोकन गिफ्ट में पाएँगे, रिवॉर्ड में पाएँगे। आप कंसल्टेंट बनेंगे, आप पैंतीस हज़ार पाएँगे, लेकिन दस हज़ार पहले ले चुके हैं तो पच्चीस हज़ार मिलेंगे। उसके बाद आप मैनेजर रैंक क्वालिफाई करेंगे तो एक लाख टोकन पे आ जाएँगे आप, लेकिन पैंतीस हज़ार पहले ले चुके हैं, पैंतीस हज़ार वाला स्लैब ले चुके हैं तो पैंसठ हज़ार ही मिलेंगे। इस तरीके से आप फ्री में टोकन भी ले सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ये मत सोचिए, यहाँ पर बहुत लोग, अब देखिए पहले भी क्या होता था, लोग स्ट्रक्चर लगा के बैठ जाते थे, डीप डाउन में एक के नीचे एक के नीचे अपना स्ट्रक्चर लगा लेते, तीन चार आईडी खुद के लगा लेते थे और वहाँ से नीचे पैकेज लेते थे और ऊपर तक क्या करते थे, लोग कमीशन कमाते थे और उस कमीशन को अपना खर्चा चला लेते थे, उससे टोकन्स नहीं बनाते थे। मैं आपको बता रहा हूँ कोई इंपॉर्टेंस रैंक की इतनी ज्यादा नहीं है। हाँ, रैंक की इंपॉर्टेंस है, रैंक की इंपॉर्टेंस है क्योंकि आपके कमीशन आपके ज्यादा तभी बनेगा जब आपकी रैंक बड़ी होगी, ठीक है। लेकिन नंबर ऑफ टोकन्स की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पर एक्चुअल कंपनी ने प्लान निकाला है बहुत अच्छा, जो मुझे, मुझे जो प्लान से बहुत सेटिस्फेक्शन है कि जब तक आप रैंक अचीव नहीं करेंगे तब तक आपको गिफ्ट के टोकन्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। और जो पहले खुले हाथों से कंपनी ने पेमेंट टोकन्स को लुटाया है, दिल्ली में आ जाओ तीस हजार CRU ले जाओ, टेन परसेंट और एक्स्ट्रा ले लो, किसी ने बीस लाख CRU ले लिए तो बीस हजार का, बीस लाख का टेन परसेंट दो लाख उसे और मिला, और वो खामियाजा कंपनी को भुगतना पड़ा क्योंकि फ्री में टोकन्स दे दिए। हर कंपनी एयर ड्रॉप देती है, लेकिन कंपनी ने जिस माइंडसेट से दिया उस माइंडसेट को हमारी जनता ने उसको बरकरार नहीं रखा और उसे ताबड़तोड़ बेच दिया, ठीक है ना। हालाँकि आप खुद सोचिए, अगर आप CRU को मेंटेन रखते तो आप, कई लोगों ने 40 पैसे तक, 50 पैसे, 60 पैसे, 70 पैसे माल बेचा होगा, उनका वो माल अभी 4-5 रुपए बिकता, और अब पी टू बी और उसके बाद जब एक्सचेंज पे आएगा तो माल कितना महँगा हो जाएगा। और जब CRU से मान लीजिए कंपनी पैकेजेस की, आ, मतलब बिक्री करना शुरू कर देती है तो आपके पास पड़ा हुआ CRU कितने पैसे का हो जाएगा, इमेजिन कीजिए। तो देखिए, फिर मैं कहता हूँ हमेशा, बिटकॉइन से पैसा उसने कमाया जिसने बिटकॉइन को होल्ड करके रखा, ठीक है। यहाँ से भी पैसा वही कमाएगा जो इन टोकन्स को होल्ड कर रखेगा, क्योंकि because supply is limited and demand create होती जा रही है, डिमांड बढ़ती जा रही है, ठीक है ना। तो ये हुआ ये वाली बात। और हाँ, तो मैं जो बता रहा था, एवोसेंट का टोकन आप जरूर लीजिए, जितनी आपकी हिम्मत है उतना लीजिए, कोई इसमें कोई प्रेशर नहीं है, बस चीज को समझिए, गेम को समझिए, मेंटालिटी को समझिए। दस चरण के बाद CRU कंपनी मार्केट में उतार देगी, उस समय बताएगी परियोजना, और हमारे पास एक्सचेंजेस हमारे बने हुए हैं, लोकल ट्रेड से हम लोग एक एक्सचेंज में पार्टनरशिप कर, एक कॉइन में, दो कॉइन में, यानी CRU, UNT में पार्टनरशिप कर चुके हैं, पी टू बी से पार्टनरशिप कर चुके हैं, इन दस महीनों में कितने और एक्सचेंज से पार्टनरशिप हो चुकी होगी। तो हम चरणबद्ध तरीके से इस एवोसेंट टोकन को हम उन एक्सचेंज पे लॉन्च करा देंगे, और उन एक्सचेंज पे लॉन्च करा के हम इसकी प्राइस कितनी आगे ले जाएँगे आप इमेजिन नहीं कर सकते। एंड बिलीव मी दोस्तों, ये खत्म नहीं हुई है अभी बात, अभी बात खत्म नहीं हुई है, इसके आगे बहुत सारी चीजें हैं। आप एवोसेंट टोकन को जब ये ट्रेडेबल फॉर्म में आ जाएगा, जब ये ट्रेडेबल फॉर्म में आ जाएगा तो इसकी प्राइस पंप होगी, ठीक है। तो आप ये मत सोचिए कि आईपीओ, इसका आईपीओ आएगा इसका दो, दो से ढाई साल बाद, तीन साल बाद, ठीक है ना। आईपीओ यानी जो स्टॉक मार्केट में जाना है, ऐसा नहीं है कि हमें जब तक का इंतजार करना पड़ेगा पैसा कमाने के लिए, नहीं। दस चरण बाद जब ये एक्सचेंज पे जाएगा उस समय आपका जो कॉस्ट प्राइस होगी, आप तो मिनिमम न्यूनतम वाले प्राइस पे ले रहे हो, यानी वन सेंट, वन सेंट पे आपने खरीदा है। उस समय जब ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जाएगा तो ट्रेडिंग से इसकी प्राइस ऊपर भागेगी, ट्रेडिंग में ऊपर भागेगी, उस समय आप अपना प्रॉफिट निकाल के, यानी टोकन को बेच के अपना प्रॉफिट लेके घर जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन उस समय आपके पास ऑप्शन होगा कि आप इस टोकन को, आप इस टोकन को क्या करोगे, आप इस टोकन को जो है, इस टोकन को डिस्काउंट में आप लागू कर सकते हैं। यानी कल आप जो जहाँ पर जहाँ पर एवोसेंट के परफ्यूम्स बिकेंगे उन दुकानों पे जाकर वहाँ पे परफ्यूम पे लिखा होगा पांच सौ डॉलर, सपोज परफ्यूम की कॉस्ट है पांच सौ डॉलर, ठीक है, वो पांच सौ डॉलर वहाँ लिखा होगा, उस पर क्रॉस लगा होगा और नीचे लिखा होगा ढाई सौ से तीन सौ डॉलर। तो आप वो पांच सौ डॉलर की चीज आम आदमी, आप लोग नहीं, हम और आप तो परफ्यूम खरीद के बैठे हैं पहले से ही, आम आदमी जब दुकानों पे जाएगा, एयरपोर्ट्स पे जाएगा, जहाँ पर perfume high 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 branded perfume बिकते हैं दुनिया में, वहाँ पर जाएँगे और वो देखेंगे कि यार ये अच्छा रेमंड बिहार ने परफ्यूम बनाया और ये नया परफ्यूम है, और उसमें लिखा होगा पांच सौ डॉलर और लेस टू हंड्रेड फिफ्टी या थ्री हंड्रेड डॉलर।
ठीक है ना, क्रॉस करके लिखा होगा उस पर, और वहाँ पर लिखा होगा कि अगर आपको ये डिस्काउंट चाहिए तो आप ये क्यूआर कोड को स्कैन करिए, वहाँ पर क्यूआर कोड होगा, क्यूआर कोड को जैसे ही स्कैन करेंगे आप एक सिस्टम पे पहुँच जाएँगे, रीडायरेक्ट हो जाएँगे साइट पे, और आप वहाँ दुकानदार से असिस्टेंस लेंगे कि मैं ये डिस्काउंट कैसे ले सकता हूँ। वो दुकानदार बताएगा कि आप क्यूआर कोड को स्कैन करिए, आप वहाँ पर जाइए यूनिटेक्स से या कहीं से भी आपको एवोसेन का टोकन परचेस करना है, एवोसेन का टोकन परचेस करिए और वो टोकन हमें दे दीजिए, हम आपको ढाई सौ दो सौ डॉलर का डिस्काउंट दे देंगे। तो क्या मार मचेगी? जो कंपनी की परियोजना है, जो मैंने आंद्रे सर को सुन के जो चीजें मैं समझ रहा हूँ, ठीक है, हालाँकि इसमें थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, हालाँकि जब आप आंद्रे सर को अभी कल सुनेंगे, सॉरी दो तारीख को सुनेंगे तो आप इस चीज को रिलेट कर पाएँगे। तो जब डिस्काउंट में हमें वो चीज मिल रही होगी और हम लोग उन्हें टोकन देंगे दुकानदार को, जब हम लोग दुकानदार को टोकन देंगे तो दुकानदार उस टोकन को जो है सिस्टम के पास भेज देगा और वो, वो जो सिस्टम है जो है वो उस, उस ग्राहक को फायदा ये होगा कि 500 डॉलर की चीज उसे 250 से 300 डॉलर मिल जाएगी, ठीक है, 30-40% जो डिस्काउंट मिलना होगा वो मिल जाएगा। और, और जो टोकन होगा वो टोकन सिस्टम से आउट हो जाएगा, यानी वो टोकन मार्केट से बर्न हो जाएगा। तो यहाँ पर दो चीजें हो रही है, एक तो टोकन की यूटिलिटी क्रिएट हो गई, यूटिलिटी यानी हम उससे as a discount, discount coupon हम इस्तेमाल कर सकते हैं उस टोकन को, पहली, पहली यूटिलिटी। और दूसरी यूटिलिटी, वो टोकन सिस्टम से आउट हो जाएगा, बर्न हो जाएगा, यानी टोकन रिड्यूस हो जाएगा। अब सोचिए जब ऑल ओवर वर्ल्ड में ऐसा होगा तो टोकन की डिमांड और टोकन की प्राइस बढ़ेगी, क्योंकि लोग ढूंढेंगे यार मुझे 500 डॉलर का मैं परफ्यूम को खरीदूं, क्योंकि मैं 300 डॉलर का क्यों नहीं खरीद लेता हूं। तो वो पीयर टू पीयर जाएगा या यूनिटेक्स एक्सचेंज पे जाएगा, वो दुकानदार उसे बताएगा उसे कि आप यहाँ से ले सकते हो। हो सकता है दुकानदार ही दे दे उसे, उसको दुकानदार को अगर अपना अपने उसने टोकन ले रखे हो तो दुकानदार ही सस्ते में उसे टोकन दे दे, तो उसे 200 डॉलर का डिस्काउंट मिल रहा है मात्र एक या दो, दो टोकन देने में। तो आप सोचिए एक या दो टोकन मतलब की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरह से एक योजना तो ये है जिसकी वजह से टोकन की प्राइस बढ़ेगी, पहली चीज। दूसरी चीज, हम इससे एनएफटीज खरीद पाएँगे, कंपनी बाद में एनएफटी उतारेगी और उसकी एनएफटी की प्राइस बहुत ज्यादा होगी, ठीक है। तो हम अपने टोकन को बर्न करके एनएफटी खरीद पाएँगे और एनएफटी की संख्या बहुत कम होगी, ठीक है। दूसरी चीज हो गई। और तीसरी चीज, हम इस टोकन से आने वाले समय में शेयर परचेस कर पाएँगे, जो शेयर नास्डाक में या दुबई एक्सचेंज में या किसी भी इंटरनेशनल मार्केट में अभी डिसाइड नहीं है, अभी ये डिसाइड नहीं है कि कब वो जो है स्टॉक मार्केट पे जाएगा। हम उस समय डिस्काउंट में वो टोकन जो हमारे को एवोसेंट टोकन्स मिलेंगे वो हम ना के बराबर कन्वर्जन फीस देके हम उसे शेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं। और शेयर में कन्वर्ट करने का फायदा क्या मिलेगा? शेयर में कन्वर्ट करने का फायदा ये मिलेगा कि नास्डाक पे लेवल अलग ही है, हर कंपनी का सपना होता है, क्योंकि तब दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग वॉल्यूम जो है ये बड़े-बड़े एक्सचेंजेस पर है। क्रिप्टो एक्सचेंज में अभी भी इतना बड़ा ट्रेडिंग वॉल्यूम नहीं है कहीं भी, ठीक है। कहाँ पर है? स्टॉक मार्केट में, नास्डाक में, दुबई स्टॉक एक्सचेंज में, ठीक है। वहाँ पर जो है हमारा ये जो कॉइन है, वो सॉरी जो शेयर है, ये लिस्ट होगा। तो हम अपने टोकन्स को जो उस समय ट्रेड भी हो रहे होंगे उनकी अच्छी खासी प्राइस होगी, उसको हम कन्वर्ट कर पाएँगे एक्सचेंज में, और अगर नहीं सॉरी शेयर में एक्सचेंज कन्वर्ट कर पाएँगे। और जो व्यक्ति नहीं कन्वर्ट करना चाहता है कन्वर्ट मतलब सॉरी आप उसको खरीद पाएँगे। Convert is not a right word, thank you Yogesh ji. Convert नहीं, मतलब जो आप अपने उन टोकन से आप प्री आईपीओ शेयर खरीद पाएँगे, और जो खरीदने की कोई बाध्यता नहीं होगी। अगर आप एक्सचेंज पे आप अपने बढ़े हुए रेट से सेटिस्फाइड हैं, दूसरे तीसरे चौथे पांचवें एक्सचेंज पे जब हम जाएँगे और हमारी प्राइस बढ़ेगी उससे आप सेटिस्फाइड हैं, और आप अपने टोकन को, आप अपने टोकन को टोकन ही रखना चाहते हैं, कोई जरूरत नहीं है उसको कन्वर्ट करके, सॉरी उसको जो है, उस, उसके, उस, उसके बराबर मूल्य का आप कुछ फीस देकर आप शेयर में उसे कन, मतलब परचेज कर लें। आपको डिस्काउंट में शेयर प्री आईपीओ में पार्टिसिपेट करने का मौका मिल जाएगा। आपकी मर्जी, आप नहीं करना चाहें मत कीजिए, आप उसे हमेशा टोकन में रखिए, ठीक है। तो ये तीन बहुत महत्वपूर्ण यूज केस बनाए गए हैं इस टोकन के, ठीक है, ये चीज है। तो ये आप लोगों को बात समझ में आई। और हमारे साथ एक बहुत बढ़िया जो है, अभी मैं सब मैं देखता हूँ ध्रुव जी अगर आ गए हैं तो, ध्रुव जी अभी नहीं आए हैं, अच्छा आ तो गए हैं ध्रुव जी। अब बस ध्रुव जी दो मिनट, आप दो मिनट का समय और लीजिए। और मेरे साथ योगेश जी हैं, और योगेश जी बहुत अच्छी नॉलेज रखते हैं, और योगेश जी ने दिल्ली में अभी आंधे सर से मुलाकात भी करी थी। और योगेश जी मैं आपको चाहूँगा अनम्यूट कर रहा हूँ, और आप प्लीज पाँच मिनट में अपनी बात को जरा सा समझाइए कि ना, और जो मैं जो बता रहा हूँ अगर मैंने कुछ गलत बताया है, क्योंकि no one is complete in this world, हर आदमी अपने आप में संपूर्ण नहीं है, हो सकता है मैंने कुछ गलत बताया हो या कोई दाएं बाएं चीज बताई हो, क्योंकि अभी मेरे लिए भी चीजें नहीं है। तो अगर आपको ये चीजें क्लियर हैं तो प्लीज आप जरा लोगों के साथ शेयर कीजिए, एंड प्लीज अपना वीडियो भी ऑन कीजिए। योगेश जी।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत thank you. और बिल्कुल
हालांकि प्लान नहीं था, पहले कोई मेरी आपकी बात नहीं होती कि, लेकिन मैंने आपको देखा तो मुझे लगा कि नहीं, आप बहुत अच्छे फैंस फॉलोइंग है, बहुत लोग आपको फॉलो करते हैं और बहुत एक्सक्लूसिव अच्छी जानकारी आपके पास होती है, तो प्लीज मैं चाहूंगा कि आप प्लीज सबके सामने बात रखें।
चलो चलो कोई
Thank you.
नहीं, बिल्कुल sir, Atul sir thank you, आपने मुझे बोलने का मौका दिया। और मैं सभी लोगों से ये चाहूंगा कि जितनी भी जानकारी अतुल सर ने दी है वो बिल्कुल सही है। इवोसेंट बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है इंडिया के लिए भी और हम लोगों के लिए भी। और सर ने जो बात बताई, मैं बताना चाहता हूं कि जितने भी इवोसेंट हम लेंगे उनको नॉमिनल प्राइस पर हम लोगों को एक मौका दिया जाएगा प्री आईपीओ में जो है शेयर खरीदने का। ये शेयर वही खरीद सकता है जिसके पास टोकन होंगे। फॉर एग्जाम्पल कि अतुल सर के पास टोकन है लेकिन मेरे पास टोकन नहीं है और मैं चाहता हूं शेयर खरीदना, तो ये मुझे नहीं मिल पाएगा क्योंकि इवोसेंट टोकन जिसके पास होगा उसी को ये शेयर मिलेगा और वो उस टोकन के बदले में एक नॉमिनल फीस देगा। उस फीस को पे करने के बाद मेरा जो टोकन है वो बर्न हो जाएगा और उसके बदले में मुझे शेयर मिल जाएंगे। इससे फायदा ये होगा कि 400 करोड़ जो टोकन है वो धीरे-धीरे उनकी संख्या कम होती जाएगी और उनका प्राइस भी लगातार बढ़ेगा।
एक तरफ शेयर की मांग बढ़ेगी तो शेयर का प्राइस बढ़ेगा, दूसरी तरफ टोकन बर्न होंगे तो उनका प्राइस भी बढ़ेगा। यहाँ पर उन लोगों को ज्यादा फायदा है जो लोग फर्स्ट स्टेज में या सेकंड स्टेज में ज्यादा से ज्यादा टोकन परचेज कर लेते हैं, क्योंकि दसवीं स्टेज तक जाते जाते एक रुपए का जो आज के तारीख में टोकन है वो तेरह रुपए तक पहुंच जाएगा। तो जब ये मार्केट में आएगा तो जिन लोगों ने पहले जो परचेज किया था उनको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये बेटर है सभी के लिए, तो सभी को ये परचेज कर लेना चाहिए जो लोग वेट कर रहे हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि WCRU जो था उसके अंदर हमारा जो डिविडेंड की जो बात हो रही थी, वहां पर हमको आठ से पैंतीस परसेंट के बीच में डिविडेंड देना था और बाकी रीइन्वेस्ट होता था। जबकि हमारा ये जो प्रोजेक्ट है इवोसेंट, इसके अंदर अस्सी परसेंट डिविडेंड जो है लोगों को दिया जाएगा और बीस परसेंट रीइन्वेस्ट होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर लोग बात कर रहे थे कि हमारे पास इनकम होनी चाहिए, तो ये प्रोजेक्ट खास इनकम के लिए ही बनाया गया है कि जो लोग पैसे की परेशानी है उन लोगों की पैसे की परेशानी दूर हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं एक दूसरे रेफर कर रहे हैं, वहां से आपके पास बोनस आ रहा है। जो टोकन जो है उसका प्राइस बढ़ेगा, वहां से आपकी आमदनी बढ़ेगी। जो लोग इसको इसके बदले में शेयर खरीदेंगे वहां से उनको बेनिफिट मिलेगा। और नेक्स्ट चीज, ये ज्यादा से ज्यादा जब ये बिकेगा, हम परफ्यूम बिकेगा और इसके एसेसरीज, केवल परफ्यूम नहीं है, बहुत सारी एसेसरीज है इसके अंदर, बैग्स हैं, वॉलेट्स हैं, वॉचेज हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं भविष्य के अंदर। तो वहां से जब जो बेनिफिट मिलेगा तो उसका डिविडेंड भी अस्सी परसेंट हम लोगों में बटेगा। बाकी सारी चीजें अतुल सर ने बता दी है, मुझे नहीं लगता और ज्यादा आपको जानने की जरूरत है। बाकी सब चीजें आपको दो तारीख को जो हमारा प्रोग्राम होने जा रहा है उसमें आपको देखने को मिलेगी। तो सभी को मोस्ट welcome है, सभी को वहां पहुंचना है। मैं भी आ रहा हूँ और बाकी सब आप लोग आ ही रहे हैं। Thank you Atul sir, धन्यवाद।
Thank you Yogesh ji. So friends, तो मैं आपको बता रहा था ना, हाँ मैं एक पॉइंट मिस कर गया था, योगेश जी ने मुझे अच्छा याद दिला दिया कि सिर्फ यही नहीं होगा एवोसेंट के, एवोसेंट के सिर्फ परफ्यूम ही नहीं होंगे, आने वाले टाइम में बैग्स और एक्सक्लूसिव बैग्स, एक्सेसरीज, ये सब मार्केट में बिकेगी और उन सब में डिस्काउंट जो है टोकन के थ्रू डिस्काउंट मिलेगा। और इसकी वजह से लोग क्या करेंगे, जब डिस्काउंट का नाम सुनते हैं और जो चीज हाफ रेट पे मिल रही है फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिल रही है, तो लोग कहेंगे यार कि कहां से मिलेगा टोकन, वो दुकानदार से पूछेंगे और दुकानदार बताएगा भाई एक काम करो, यूनिटेक्स एक्सचेंज है यहाँ जाओ, या P to P, B to P पे जाओ, या मेरे पास कुछ पड़े हैं मुझे पैसे दो और ये, ये टोकन खरीद लो। वो दुकानदार अपने टोकन क्योंकि खरीद के बैठा होगा, उसके माइंडसेट होगा, वो अपने टोकन पहले से खरीद के बैठा होगा और वो आपको टोकन देगा, आप वो टोकन उसे पे कर दोगे, ठीक है, और आपको डिस्काउंट मिल गया, आप खुशी खुशी घर आओगे। तो एक तो यूटिलिटी टोकन बना, दूसरा डिस्काउंट मिला, तीसरा टोकन बर्न हुआ, तो इन सब चीजों से ना इसकी प्राइस ऊपर जाएगी। तो बिल्कुल सही योगेश जी ने बताया, तो ये सारी चीज हो गई। और what next, हाँ अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि ध्रुव सर हमारे साथ आ चुके हैं, मार्केट गए हुए थे, दिल्ली में आ चुके हैं ध्रुव सर, ठीक है, और हमारे आ, मतलब डायरेक्टर ऑफ इंडिया भी हैं ध्रुव सर। तो मैं ध्रुव सर से बोलूँगा कि प्लीज अपने आ, अपने आप को म्यूट करेंगे, अनम्यूट करेंगे और आ, जो है सब कुछ बताएँगे। ध्रुव सर।
नमस्कार लीडर सभी को गुड इवनिंग। अतुल जी ने बहुत विस्तार पूर्वक बताया, मैं भी मीटिंग को सुना और पूरा डिटेल आप लोग देखे गए हैं। ये हम लोगों का काफ़ी अथक प्रयास रहा कि सीईओ इंडिया में आ गए हैं, क्योंकि ये प्रमोशन के लिए और भी कई देशों से डिमांड आ रहा था, जिसमें वियतनाम काफ़ी आगे था, लेकिन हम लोगों का टॉप काउंसिल में मीटिंग हुआ, उसमें हम लोगों ने काफ़ी इस पे फोर्सली बोले, क्योंकि इसमें हम लोगों को कई था, पुराने कई लोगों के कई सवाल थे और डायरेक्ट मतलब कोविड काल के बाद सीईओ यहाँ नहीं आए थे, तो हम लोग चाह रहे थे कि अगर यहाँ आ करके फेस टू फेस मिले, क्योंकि बड़ा कोई इवेंट भी नहीं हुआ था काफ़ी गैप की वजह से। हम लोग चाह रहे हैं जो गैप हुआ कोविड की वजह से, वो गैप ना रह करके फिर से पुनः मीटिंग हो, सब चीज़ का जानकारी मिले सभी को, और पुनः सभी लोग जो न्यू के मिशन है उस पे आए, और सभी के सपने जुड़े हुए हैं इस कंपनी के साथ में। तो बीच में कहना चाहिए कि कई चीज़ ऐसा हुआ जिसके वजह से कई लोगों के मन में कई सवाल उत्पन्न हो रहे होंगे कि विलंब हुआ या फिर कई तरह से होता है, लेकिन सारे सवाल के जवाब आप लोगों को मीटिंग में मिलेगा। तो आप लोग अपने और अपने खुद आइए और अपनी टीम को भी लेकर आइए। समय आप लोगों को पता ही है, आप लोगों को साढ़े नौ से एंट्री होना शुरू हो जाएगा, दो मार्च 2022 का रहेगा। और जितना ज़्यादा लोगों को लेके आएँगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप नए लोगों को लेकर आएँगे तो कहीं ना कहीं उनके लिए भी मिशन उनका क्लियर हो जाएगा इस कंपनी के प्रति और काम करने के प्रति, तो काम तेजी से करेंगे। और प्लस में पुराने कुछ सवाल होंगे उससे भी उनके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे, जिससे वो सेटिस्फाई होकर के इस कंपनी के मिशन विजन के साथ जुड़ सके। और हम लोग देखिए अभी तक इसलिए टिके हुए हैं, कई लोगों के मन में रहता है कि सर बहुत सारे कंपनियां आते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं, लेकिन आप कहीं दूसरे कंपनी में नहीं जाते हैं तो कुछ ऐसा नहीं करते हैं, तो क्या ऐसा है। तो देखिए हम लोग कहीं ना कहीं इस चीज़ों को इवेंट में जाके सीखे हैं, और कई जगह हम लोग काफ़ी खर्चे कर करके कई देशों पे जा करके सारे इवेंट को अटेंड किए हैं, काफ़ी लंबा इवेंट अटेंड किए हैं, चार घंटा, छः घंटा, आठ घंटा, बारह घंटा लगातार इवेंट, इस तरीके से भी इवेंट अटेंड किए हैं। तो बहुत सारी चीज़ को सीख सीखे हैं, तभी जा करके सारे चीज़ों को अब तक कंटिन्यू कर पा रहे हैं। तो आप लोगों को भी अगर सारी चीज़ों को क्लियर करना है पूरे कंपनी के मिशन विजन और अपने काम के प्रति हर चीज़ों को, तो आपको मीटिंग जरूर अटेंड करना चाहिए। मीटिंग इंडिया में हो रहा है तो इससे अच्छा बात कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि इंडिया में ही आकर के इवेंट सीईओ कर रहे हैं और इंडिया में ही उपस्थित होकर के आप इवेंट में नहीं जाएंगे और आप बड़े स्तर में करना चाहते हैं तो वही हो गया कि सारा कोई मतलब अचीवमेंट ज़्यादा अगर कुछ करना है तो ऐसे लीडर सफल होते हैं जो हर जगह इवेंट अटेंड करते हैं, उनको जानकारी होता है, वही जानकारी टीम को बताते हैं, तभी जाके सफल होते हैं। तो सारी सफलता अगर चाहते हैं तो आप लोगों को इवेंट में ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि सबका सहयोग बहुत ज़रूरी है। सब लोग मिल करके हम लोग इस मिशन को आगे बढ़ाएंगे और तभी जाके सबका सफल होगा। केवल हम दो लोग अगर मीटिंग करते रहें और मीटिंग करने से सभी लोग वेट करते रहें कि कंपनी का डिविडेंड अच्छा आने लगे, CRU का रेट अच्छा हो जाए, तो ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं है। क्योंकि सबका अगर सहयोग रहेगा तो जो एक कदम हम लोग चल रहे हैं सबके साथ मिल जाएंगे और एक बहुत बड़ा कदम हो जाएगा। तो उससे सबका मिशन विजन बहुत जल्दी पूरा होगा, कंपनी का भी होगा और हम सबका भी होगा, जो सपने सबके जुड़े हुए हैं। तो मैं यही चाहूँगा कम शब्दों में कि आप लोग दो तारीख का समय ना भूलें, अगर समय से आ जाएं और आकर के यहीं पे सभी लोग मिलेंगे। मैं ऑलरेडी दिल्ली में आ चुका हूं और इवेंट की पूरी तैयारी कर रहे हैं। और हम लोगों का दो दो तारीख का प्रोग्राम रायपुर में भी था, लेकिन सीईओ से इस पे बात हुआ, लेकिन यहाँ का शेड्यूल और दिल्ली का शेड्यूल एक ही दिन बन रहा था, जिसके वजह से इस बार के लिए दिल्ली का जो इवेंट है उसको कैंसिल कर रहे हैं फिर से।
नहीं, दिल्ली का नहीं, रायपुर का।
अरे नहीं नहीं, राय- रायपुर का, सॉरी मैं थोड़ा सा रायपुर का इवेंट को कहना चाहिए कैंसिल कर दिए इस बार और दिल्ली कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि एक ही दिन हो गया था। और इस पे हमारे जोस मैनुअल जी हैं, वो वहाँ पे रहते हैं और यहाँ पे सीईओ रहते हैं। तो हमारे जितने भी लीडर हैं जो मोस्टली हमारे साथ रहते हैं, सभी लोग अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं। सबका था कि सर हम लोग सीईओ के साथ जब आए हैं तो हम लोग भी मिलना चाहेंगे और मीटिंग में उपस्थित एक ही जगह रहना चाहेंगे दिल्ली में। और अगले बार हम लोग रखेंगे रायपुर में, तो उसमें जो नहीं आ पाएंगे उसमें शामिल हो पाएंगे, लेकिन उसका भी टाइम कोई फिक्स नहीं है और बाद में आप लोगों को अपडेट बता दिया जाएगा। तो अभी आप लोगों के मात्र यही है कि दिल्ली का ऑप्शन है, दिल्ली में आइए और सभी लोग मिल करके इस इवेंट को सफल बनाते हैं, क्योंकि समय बहुत कम है। सभी लोगों तक जानकारी पहुंचाइए ताकि जो आने वाले हैं वो सभी लोग आ सकें और इवेंट को अटेंड कर सकें। तो इस इवेंट में हम लोग कहना चाहिए कि दिल्ली का काफ़ी दिनों बाद इस तरीके से ऑफलाइन का इवेंट होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, सबका सहयोग अच्छा रहे। और बस यही बोलना चाहूँगा और इसी के साथ मैं चाहता हूं कि हमारे साथ हमारे रायपुर से बहुत ही बेहतरीन है, शेड्यूल में तो नहीं थे, बैनर पोस्टर में नहीं लगाए थे, लेकिन हाँ यहाँ पे बोल रहे हैं कि सर दो मिनट बोलना चाहता हूँ। मैं भी इवेंट का पूरी तरीके से मतलब ये भी है और पूरी हम लोग मैनेजमेंट में लगे हुए हैं यहाँ पे। इवेंट को आप लोग पूरी तरीके से फॉर्म भरिए ताकि हम लोग जान पाए कि कितने लोग आ रहे हैं, ताकि पूरी व्यवस्था करके रखें अप टू डेट। तो शैलेंद्र जीवांगन जी हैं, देखे होंगे कि मैं शुरू से जब से जुड़ा हूं तब से हमारे साथ हमेशा से हर एक मीटिंग में उपस्थित रहते हैं, तो ये भी अपने दो शब्द रखना चाह रहे हैं, तो मैं चाहूंगा कि वो भी दो शब्द रख लें।
बिल्कुल, करण अर्जुन की जोड़ी है, आप लोग तो। <laughs>
नमस्कार लीडर्स, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आ, मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूँ कि ये जो प्रोग्राम हो रहा है दिल्ली में, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये आ, कोरोना के बाद इतने गैप समय के बाद में ये प्रोग्राम हो रहा है और कंपनी के जो सीईओ है आंद्रे सर, वो खुद यहाँ पे दिल्ली में आ रहे हैं आप लोगों से रूबरू होने मिलने के लिए। तो ये एक बेहतरीन मौका है, तो इस मौके को ना गंवाएं और आपके मन में जो भी सवाल होंगे, जो भी डाउट्स होंगे, उसको आप डायरी पेन में नोट करके यहाँ पर उपस्थित हो और यहाँ पे आपका जो भी डाउट्स है वो क्लियर करने के बाद इस कंपनी में फिर से एक बार काम करने का ज़बरदस्त मौका है। तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि आप सभी लोग दो तारीख के प्रोग्राम को जरूर अटेंड करें। इसी शुभकामना के साथ जय हिंद, thank you.
तो फ्रेंड्स मैं बस एक मैं आपको और इम्पोर्टेंट जरा जी दोबारा बता दूं। ये देखिए, ये मैंने ना इस पे यहाँ पर आपको गूगल डॉक्यूमेंट का ये फॉर्म डाला है, इसको जिन लोगों ने अभी भी नहीं भरा है इसे भर लीजिए, क्योंकि और यहाँ से आपके पास हर ग्रुप में आपके पास ये फॉर्म ऑलरेडी पहुंच चुका है, वहां से यहाँ से कॉपी नहीं हो पाएगा, वहां से कॉपी करके आप लोग इसे भरिए ताकि मैनेजमेंट को पता लगे कितने लोग आ रहे हैं, उस हिसाब से अरेंजमेंट्स किए जाएं, ठीक है ना। तो ये एक बिल्कुल सही तरीका है, जो तरीका हम लोग पहले जो है हम लोग नहीं कर पाते थे, क्योंकि अब पहले हमें गूगल फॉर्म वगैरह की इतनी चीजों की जानकारी नहीं थी, अब हमें लोगों को चीजें पता है। तो पिछले काफी टाइम से अपना ऑफलाइन इवेंट भी नहीं हुआ है, तो ये इसको आप करिए और इसको भर के ही कंपनी को पता लगेगा, ठीक है। और last but not the least, ये प्रोग्राम आज आपको कैसा लगा और आपको कैसी इंफॉर्मेशन मिली, प्लीज अगर आपको अच्छा लगा प्रोग्राम तो आप प्लस टेन दीजिएगा, टेन दीजिएगा, और अगर आपको इसमें कमी लगी या आपको प्लानिंग में कमी लग रही है या कोई भी चीज है, और अगर मेरी प्रेजेंटेशन में सही नहीं लगा तो आप उसी हिसाब से नाइन, एट या सेवन या फाइव या जीरो, वन जो भी आपको लगता है आप प्लीज दीजिएगा। ये मुझे डायरेक्ट मैसेज मत कीजिए लोग, हाँ इसे एवरीवन पे कर लीजिए, हाँ जी हाँ जी, तो मुझे डायरेक्ट मैसेज आते हैं ना तो उसमें नहीं आता है बिल्कुल। तो इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है और मुझे पता लगता है कि मैं, मैं कहीं गलतियां तो नहीं कर रहा हूं या मेरा कहीं मतलब <clears throat> जो है आ, मतलब मुझे कहाँ सुधार की जरूरत है, इससे मुझे पता लगता है।
तो thank you so much, thank you Ratnakar ji. और फ्रेंड्स, मैं फिर एक बार लास्ट बार मेरी आपसे अपील है कि प्रोग्राम में जरूर आइए। देखिए मैं आपको बताता हूँ, मणिपुर में 1000 से 1500 का प्रोग्राम था, क्योंकि सब लोग ना एक ही एरिया में है। इम्फाल में मैं पहली बार गया, बहुत ज्यादा बड़ा एम्पायर कैपिटल है वहां की, बहुत ज्यादा बड़ा सिटी नहीं है, सब लोग संगठित हैं, तो वो लोग प्रोग्राम में 1000 लोगों का उनका प्रदर्शन हुआ। अभी कोयम्बटूर में शायद आज 1000 से 1500, मेरी बात नहीं हुई, अगर किसी को पता हो वहां पर कितने लोग हैं जरा मुझे चैट में लिख के बताएंगे। सभी लोग, सभी लोग चैट में लिख के बताएंगे कि कितने लोग वहां पर मौजूद थे कोयम्बटूर के प्रोग्राम में। लेकिन चूंकि दिल्ली में एक तो कोविड रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है, और दिल्ली से आ, मतलब कोई ऐसा नहीं है कि ध्रुव कुमार जी, चूंकि मैं यूपी मुरादाबाद से हूं, ध्रुव कुमार जी रायपुर से हैं, तो हमारी टीमें सब और और एरिया में, दिल्ली में बहुत ज्यादा टीम नहीं है, लेकिन चूंकि दिल्ली सेंट्रल है, आंद्रे सर का प्रवास जो अभी जो अस्थायी प्रवास है वो अभी दिल्ली में ही है, तो इसीलिए दिल्ली में मीटिंग रखी गई है, ठीक है। वरना बनारस में मेरे पास बहुत बड़ी टीम है, ध्रुव सर की बहुत बड़ी टीम है, हम लोग बनारस में रख सकते थे प्रोग्राम, ठीक है, और हम और जगह भी रख सकते थे, लेकिन चूंकि अभी आंद्रे सर यहाँ पर है तो केंद्र बिंदु दिल्ली है, इसलिए दिल्ली को चुना गया है। तो हर आदमी का मुझे मालूम है एकदम आना एकदम संभव नहीं है, और जो है इस वजह से जो है मतलब थोड़ा सा शॉर्ट नोटिस पे आपको चीजें बताई गई हैं। हालांकि फिर भी 4 दिन मेरे ख्याल से परसों हम लोगों ने ये बात पूरी सार्वजनिक कर दी थी, यानी हमारे पास 4 से 5 दिन थे इस चीज को करने के लिए। तो अभी भी हमारा जो प्रोग्राम है लाइक कल है 28 तारीख, परसों है 1 तारीख, हमारे पास पूरे पूरे 2 दिन है। आप लोग अपने रिजर्वेशंस कराइए, ठीक है, जैसे भी आना है आपको अपने निजी वाहन से आना है, जैसे भी आना है, बस से आना है, आप आइए और इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाइए। आपकी अपनी स्वयं की कंपनी है, निजी कंपनी है, आप इसके को ओनर हैं, सह मालिक हैं, आपका कर्तव्य है इस कंपनी के प्रति आना और लोगों को संगठित करके इस प्रोग्राम के बारे में बताना, ठीक है। तो 750 प्लस, मैं समझा नहीं, 750 प्लस देवेंद्र शैलेंद्र जी दे रहे हैं मुझे, और राकेश कुमार 700 700 जी मैं समझा नहीं, जरा मुझे बताएंगे क्यों 1000 प्लस?
वहाँ कोयम्बटूर के लोगों का संख्या शायद बता
अच्छा, कोयम्बटूर के लोगों का 750 प्लस 1000 तक आ गया। अच्छा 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 अच्छा, ओके ओके, हाँ
एग्जैक्ट उनसे पता चलेगा, वो बता दिया जाएगा एग्जैक्ट कितना है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ठीक है ना, बाकी है सर कोई मीटिंग कोई गाइडलाइंस नहीं है, अगर कोई अपडेट नहीं है तो प्लीज एक्सप्लेन। क्या मतलब आरजी crypto sir, meeting में कोई गाइडलाइंस तो नहीं है, अगर कोई अपडेट है तो प्लीज एक्सप्लेन। हाँ, कोई गाइडलाइन नहीं है, बस आप ये जरूर लाइएगा, ये सबसे बड़ा हथियार जो आप लोगों के पास है, पूरी भारत सरकार ने हमें पकड़ा दिया, दुनिया ने पकड़ा दिया है, ये हथियार अपने साथ जरूर रखिएगा। इसके बिना दिल्ली में चलाई निकलिएगा भी मत, चालान है आज भी, है ना, व्हीकल इसके बिना ड्राइव मत कीजिएगा, इसके बिना चालान है, हर जगह सार्वजनिक जगह पर आपको ये अपने साथ रखना है, इसको जरूर लाइएगा। बाकी कोई गाइडलाइन नहीं है। सुबह आप आ जाइए अपने अपने ट्रेन से या जैसे भी रिजर्वेशन करके आ रहे हैं आ जाइए। 9:30 बजे हम लोग रजिस्ट्रेशन रखेंगे। और बिलीव मी, हाँ एक चीज और, रजिस्ट्रेशन का कोई ऐसा नहीं है कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं, आपको हॉल पे तक आना है, बाहर काउंटर होगा, आप वहां पर आएंगे और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। और आप प्रोग्राम में एंटर कर जाएंगे, चाय और टी और मतलब कुकी से आप, आप लोग वहां स्टार्टिंग रहेगा, उसके बाद प्रोग्राम स्टार्ट होगा, उसके बाद आफ्टरनून में लंच होगा और उसके बाद फिर से प्रोग्राम कंटिन्यू रहेगा और शाम को 5:30 बजे जो है आंद्रे सर जब सारी चीज बता चुके होंगे, जब आप लोग पूरी तरह सेटिस्फाइड हो जाएँगे, सब कुछ हो जाएगा, उसके बाद आंद्रे सर इस प्रोग्राम को फिनिश ऑफ करेंगे और फिर टी और कुकीज आपकी रहेंगी, ठीक है। तो ये पूरा प्रोग्राम रहेगा और इस प्रोग्राम को आइए और सक्सेसफुल बनाइए, ठीक है। गूगल, गूगल फॉर्म में लॉगिन आईडी क्या डालूं? जो आपका अपना यूजर नेम है वो लॉगिन आईडी है। अगर गूगल फॉर्म से रिलेटेड किसी का कोई सवाल हो प्लीज अभी पूछ लीजिए, सतहत्तर साल लोग अभी भी हैं। गूगल फॉर्म में अगर किसी का कोई भी सवाल है तो पूछ लीजिए। आपको लॉगिन आईडी डालनी है, अगर आप किसी नए पार्टनर को लाना चाहते हैं तो उसका रजिस्ट्रेशन करा लीजिए पहले, है ना, और वो रजिस्ट्रेशन आईडी डाल दीजिए। और अगर वो रजिस्ट्रेशन डिटेल देने में, ईमेल आईडी देने में, मोबाइल नंबर देने में या वो सारी चीजें देने में अगर वो आनाकानी कर रहा है, क्योंकि उसे लगता है ना आज यार, यार मुझे कहाँ रजिस्टर करा रहे हो, क्योंकि इंडिया में तो लगता है ना, क्योंकि हर आदमी पहले रजिस्ट्रेशन करा लेता है किसी भी कॉन्सेप्ट में, तो आप उसे सिर्फ ले आइए यहाँ पर, रजिस्ट्रेशन मत करिए, क्योंकि गूगल फॉर्म में ऐसी कोई बाध्यता नहीं है कि जिनका रजिस्ट्रेशन होगा वही आ पाएँगे, ठीक है। तो बिना रजिस्ट्रेशन के भी आप आ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। और, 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 और कोई सवाल किसी का हो? गुरप्रीत सिंह जी कुछ पूछना चाह रहे हैं, मैंने उन्हें अनम्यूट किया है, तो कोई सवाल किसी का हो गुरप्रीत जी बताइए। अगर इस इवेंट से रिलेटेड कोई सवाल हो प्लीज वही पूछेगा, बाकी हम लोग बाद में और वेबिनार्स कर लेंगे। दो तारीख हो जाने दीजिए। मैंने अपना जूम का पैकेज अभी आधे घंटे पहले अपग्रेड किया है, पांच सौ लोग लिमिट करा लिए, ठीक है ना। और अब ये नहीं है कि आपको सौ के बाद यूट्यूब पर मेरे चैनल पे ही जाना पड़ेगा यूट्यूब लाइव देखने के लिए, आप वेबिनार में आ सकते हैं, ठीक है। पांच सौ लोगों का पैकेज मेरा पांच हजार रुपये महीने का, अब मैंने फिर से जाना शुरू कर दिया है और आप वेबिनार आप लोग देख पाएंगे। गुरप्रीत जी अपना सवाल पूछिए प्लीज।
हाँ जी नमस्कार सर जी। सर ये मतलब कि जो मीटिंग हो रही है दो तारीख को, इसका कोई लाइव भी मतलब कि जो घर नहीं आ सकेंगे उनका भी कोई प्रबंध होगा अभी देख सकेंगे जी?
आ, सर ऑफिशियली लाइव तो एज सच कोई वो नहीं है, जो पार्टनर्स होते हैं सबके हाथ में मोबाइल है, लोग फेसबुक लाइव चलाएंगे, जैसे मणिपुर से लोगों ने फेसबुक लाइव चलाया और आज कोयम्बटूर से भी लोगों ने फेसबुक लाइव चलाया, वो लाइव फेसबुक लाइव चल के आप लोग देख सकते हैं, लेकिन वो क्लैरिटी नहीं आएगी। ऐसे तो क्लैरिटी देखिए, अगर आप प्रोग्राम देखना चाहते हैं तो close meeting, open meeting, Andre sir की कितनी मीटिंग, सब हम सुनते ही रहते हैं देखिए। लेकिन ग्लैमर, ग्लैमर किस चीज का है, है ना, मतलब लोगों को कसक किस चीज की है कि आंद्रे सर के पास जाएं। हम लोग तो आंद्रे सर से, हम लोग को, मुझे तो कई बार मौका मिला मिलने का, आंद्रे सर से दो हज़ार उन्नीस में भी मिला, अभी भी मिला, इंडिया से बाहर जितने जितने भी टूर करे वहां भी मिला। लेकिन हमारे यहाँ की बहुत बड़ी जनता है जिनको आंद्रे सर को साथ में रहने का, इस हंड्रेड आउटस्टैंडिंग पर्सनालिटी के साथ आप मिल रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। तो आप आंद्रे सर को अगर लाइव एक्सपीरियंस करना है, आप उनके साथ मिलना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, हाथ मिलाना चाहते हैं, फोटोग्राफ लेना चाहते हैं, बहुत लोगों की इच्छा है कि हमारे कंपनी के सीईओ हम उनके साथ बैठे, ठीक है ना, तो आप लोगों को दिल्ली आना पड़ेगा, ठीक है गुरप्रीत जी।
नहीं, हम तो आएंगे, हम तो काफी यानी कि एक्साइटेड थे, हम तो आएंगे और टीम के लिए कुछ के लिए बात करते हैं। चलो ठीक है, ऐसा ही ठीक है। और दूसरा मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, देखो सर हम सभी लोग बोलते हैं कि हमें कुछ करना पड़ेगा, कम्युनिटी है, कुछ अच्छा हो रहा है, बट जहाँ क्वेश्चन आता है कि हम लोग टेलीग्राम पे या यूट्यूब पे वहां भी कम्युनिटी नहीं इकट्ठे कर पा रहे हैं, तो मैं सभी दोस्तों को करूंगा ये हम सबने मिलके ये प्रयास करने हैं, तो कम से कम टेलीग्राम जैसे ऐसे चैनलों पे तो हम कम्युनिटी इकट्ठा करें ना। वहां भी मैं देख रहा हूँ चालीस पैंतालीस हजार से ऊपर हम जा ही नहीं रहे हैं, पांच छह लाख हम लोग बोल रहे हैं कि पांच छह लाख की कम्युनिटी है हमारी इंडिया की, बट हम वहां टेलीग्राम पे चालीस पचास हजार भी नहीं इकट्ठे हो पा रहे।
वेरी
तो ये सभी को एफर्ट लगाने पड़ेंगे। अगर वेट करने के बजाय, शिकायतें करने की बजाय हम लोग कुछ ना कुछ जो हम कर सकते हैं यार वो तो करना शुरू करें कम से कम, जिसकी वजह से प्राइस वगैरह बढ़ना शुरू हो। ओके दोस्तों, नमस्कार।
थैंक यू गुरप्रीत जी, बहुत बिल्कुल सही बात कही और बहुत एक अच्छा मैसेज आपने दिया कि टेलीग्राम पे, ट्विटर पे कंपनी के, अब देखिए मैं आपको बताऊं, एक चैनल नहीं है फ्रेंड्स, एक चैनल नहीं है, बहुत सारे चैनल्स हैं। एवोसेंट का अलग चैनल है टेलीग्राम पे, यूएनटीबी का अलग है, क्रिप्टो यूनिट ऑफिशियल अलग है, ठीक है, बहुत सारे चैनल्स हैं, उन सबको करिए, हमारी पावर तभी दिखेगी, हमारी पावर, कम्युनिटी की पावर तभी दिखेगी। और जब ये पावर दिखेगी तभी और एक्सचेंज वाले हमारी तरफ लालायत होंगे, लपकेंगे, ठीक है, और हमारे CRU और UNTB को दूसरे दूसरे एक्सचेंजेस पर लेके जाएंगे और तभी वहां नई कम्युनिटी मिलेगी। आप अगर ये सोच रहे हैं कि आपका ये CRU एक मतलब तीन चार रुपए का CRU चालीस रुपए का हो जाए, चार सौ रुपए का हो जाए, तो ये कोई कमाल नहीं होगा। आंध्र सर ऐसा नहीं है कि सारे प्रोजेक्ट को बंद करते हैं, उन सब प्रोजेक्ट को बेच के आप लोगों को यहाँ पर जो है वो पैसा झोंक दें और CRU का प्राइस बढ़ जाए। नहीं, हमारे और आपको बढ़ाना है, और वो होगा जब हमारी कम्युनिटी विश्व पटल पर चमकेगी, और वो चमकेगी टेलीग्राम से और ट्विटर से, इन सब चीजों से। एक्सचेंज वाले भी लपकेंगे, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। चलिए, तो आ, लोगों का मेंटल ब्लॉकेज है धीरे धीरे, हाँ बिल्कुल ठीक है मैम, बिल्कुल ठीक है आपने, रमेश सर बिल्कुल सही कहा आपने, ठीक है। और जूम मीटिंग पर डे होना चाहिए सर, ये बड़ा टिपिकल होता है, आप बिलीव नहीं करेंगे, मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था। हैरी सर हमारे थे, अभी वो हमारे साथ अभी सिस्टम में साथ में नहीं है, मतलब आ, कहीं और लगे हुए हैं, कहीं और बिजी हैं। हर एक के देखिए अपनी पर्सनल लाइफ है, मुझसे सवाल भी पूछा था तो मैंने कहा मैं बोल दूं, हर एक की अपनी पर्सनल लाइफ है, हम उनको आ, किसी को बाध्य नहीं कर सकते। तो पहले तो उनको ना बहुत एक्सपीरियंस था, उन्होंने बहुत सारे इवेंट मैनेज किए थे, दिल्ली, रायपुर, यहाँ वहाँ हर जगह उन्होंने घूम के मेरे मेरे हम लोग और ध्रुव सर को इतना ज्यादा एक्सपीरियंस, और हमारे पास जो लोकल काउंसिल है सारे हम लोग बिल्कुल नए हैं, तो हमारे पास कोई बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन उसके लिए फिर हम लोग तब भी प्रयास कर रहे हैं, ठीक है ना, हमारा पहला है। तो इसलिए मैं सभी लोगों से हाथ जोड़ के कहना भी चाहूंगा कि अगर कोई त्रुटि हो जाए हम लोग के साथ पहली बार प्रोग्राम में, तो प्लीज उसको इग्नोर करिएगा, माफ कीजिएगा, क्योंकि हम लोग, मैं भी आप लोगों के बीच का ही एक व्यक्ति हूं, ठीक है ना। तो अगर आप ये उम्मीद करते हैं कि मैं पहले ही दिन में हम लोग बिल्कुल परफेक्शन से आ जाएं, या शैलेंद्र जी हमारी हेल्प करने आए हैं अभी जो आपने देवा, शैलेंद्र देवांगन जी रायपुर से आए हुए हैं ध्रुव सर के साथ, वो हैं, या हमारे साथ अपने रवि वर्मा जी हैं, या हमारे जो है मनोहर चौहान जी है, very important role. Manohar Chauhan ji अगर हो तो प्लीज हैंड रेस कीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट रोल, बहुत एक्टिव लीडर और लोकल काउंसिल बहुत अच्छा काम मनोहर चौहान जी कर रहे हैं, वो है हमारे साथ। रमेश सर आ जाएंगे, रमेश सर हमला हो गए जो है, मतलब जो सबसे ऊपर टॉप पे बैठे हुए हैं, ठीक है, रमेश सर जो है आ जाएंगे, तो रमेश सर भी हमारे साथ मौजूद होंगे, और सारे लोकल काउंसिल डोरिया जी आ रहे हैं, हंसराज जी आ रहे हैं, बहुत सारे लोग हमारे लिए हेल्प करने के लिए आ जाएंगे। तो ये सारे लोग हमारे साथ होंगे हेल्प करने के लिए। तो अगर प्रोग्राम में कोई त्रुटि हो तो प्लीज इसके लिए मैं पहले से ही क्षमा प्रार्थी हूं, ठीक है ना। और मनोहर जी भी हैं यहाँ पर, उन्होंने हैंड रेस किया है, हमारे लोकल काउंसिल बहुत इंपॉर्टेंट पिलर है आज के डेट में।
मनोहर जी प्लीज़ प्लीज़ बोलिए।
सर नमस्कार। सॉरी मैं अभी थोड़ा सा ड्राइव कर रहा था, आ, इसलिए मैं आप आ, कुछ इन्वॉल्व नहीं हो पा रहा था। मैं अपनी गाड़ी साइड में खड़ी करी है, मेरी एक्चुअली कोई फंक्शन था आज वाइफ के केजरीवाल साहब के साथ। आ, मैं एक एक ही चीज रिक्वेस्ट करना चाहूँगा सभी भाई लोगों से, जैसा अभी जो भाई साहब ने अभी इंफॉर्मेशन दिया कि हमें सबको रोल प्ले करना पड़ेगा। ये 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 बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि सब लोग रोल प्ले करें, ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, और हम कोशिश कर रहे हैं सबको अवेयर करने की कि क्या इन चीज के एडवांटेजेस है। चलो ये बातें तो होते रहेगी। मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, जैसा कि अभी अतुल सर ने, ध्रुव सर ने, सभी ने बताया कि मणिपुर का बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा और उनके पास टाइम भी था, कॉम्पैक्ट एरिया था और मैनेज कर दिया है उन लोगों ने, बहुत अच्छे से मैनेज किया। आज कोयम्बटूर का प्रोग्राम भी था, बहुत अच्छा रहा। अब हमारी बारी है, क्योंकि हमें भी अपने आप को प्रूफ करना पड़ेगा। देखिए किसी भी फील्ड में हम काम करते हैं तो we have to prove our self, सभी लोगों को। और ये हमारा सभी लोगों से निवेदन है कि please maximum number of people turn down. जब हम किसी प्रोग्राम में जाएँगे तभी कुछ सीख पाएँगे। और आ, हमारे से किसी भी प्रकार की आपको किसी भी प्रकार सपोर्ट चाहिए होगा, we are always there to help you people out. और हम तो खैर I am not a big leader, but yes, but I am hundred percent devoted कि I want our average community should grow and it is possible. हमारा सब लोगों का एफर्ट से ही पॉसिबल है। तो please join hands together and किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है, हर चीज का समाधान है सर। जो हुआ है वो हो गया है, आगे हमें पॉजिटिव हो गए अच्छा करना है। That's all. I want to thank each and every one, especially Atul sir, Dhruv sir and all the leaders who is putting their 100% effort. और हमारा कहीं भी आप लोगों को किसी भी प्रकार का सपोर्ट चाहिए होगा तो आप हमारे को बस आवाज लगा दीजिए। We are always ready to anything for our help our community and help our self. Basically हमारा अपना स्वार्थ है, हमारी कंपनी ग्रोथ करेगी तो ही हम ग्रोथ कर पाएँगे। Thank you so much sir, thank you, आपने मुझे समय दिया। Thank you so much sir, thank you.
Thank you Manohar ji. और रत्नाकर जी, बस एक बार रत्नाकर जी से और बात मैं करना चाहूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है रत्नाकर जी ने। योगदान योगदान फाउंडेशन के जो हमारी एक नोड है, इंडिया की नोड है, एक पंडित सर ने नोड डेवलप कराई है और एक रत्नाकर जी ने कराई है। बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, है ना, और बहुत बड़े लोगों को साथ लेके चल रहे हैं। मैं रत्नाकर जी से जरूर कहूँगा कि वो उन्होंने हैंड भी रेस किया था और वो जरा एक बार जरा बात करें प्लीज रत्नाकर जी।
Ratnakar sir
Yes, yes, yes. So, uh, good evening to all. सबको नमस्कार।
please sir अपना वीडियो तो दिखा दीजिए, वीडियो तो दिखा दीजिए सब लोग।
वीडियो ऑन है सर, देखिए
कहाँ दिख रहे हैं आप?
ऑन है,
हाँ हाँ दिख रहा है, हाँ दिख
अच्छा नहीं सर, नहीं।
वीडियो ऑन नहीं है,
है, है दिख रहा है, दिख रहा है, कंटिन्यू करिए, दिख रहा है।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
आ रहा है ना? Yes. So good evening Dhruv sir and good evening to all. Sir, we are always with you. सबका स-, हम, हम लोग है, I think आज भी मैं प्रोग्राम किया था उड़िया लैंग्वेज में, सो सबको भी बोला है, मैं तो आपको भी पर्सनल मैसेज किया था कि दिल्ली मेरा आने का बहुत प्लान था, बट, uh, ड्यू टू पर्सनल कुछ फैमिली का फंक्शन है, जैसा कि शिवरात्रि है, उड़ीसा में एक बहुत बड़ा पर्व होता है, इसलिए मेरा प्लान कैंसिल है। बाकी मेरा तो बहुत इच्छा था एंड्रू सर को मिलने के लिए, इसलिए हम लोग प्लान कर रहा था कि रायपुर में आने से थोड़ा सा उड़ीसा का नजदीक है, हम लोग बस हंड्रेड टू हंड्रेड लोगों का भी प्लानिंग था, बाकी तो टाइम शेड्यूल <laughs> थोड़ा इधर उधर हो गया, नो प्रॉब्लम। सो हम लोग को जैसे कि टेक्निकल चीजें और चीजें में काम करेंगे, नो प्रॉब्लम सर, जो भी डाउट्स है लोगों का और कुछ जो भी है मिलके करेंगे, कम्युनिटी को डेवलप करेंगे, नो प्रॉब्लम। एंड सबको रिक्वेस्ट है, मैं तो एवरी मीटिंग में यही बोलता हूँ कि जो भी हमारा टेलीग्राम चैनल्स है, जैसे कि आप लोगों ने बोला है sir, so crypto unit channel, WCRU का भी चैनल, इवोसेंट का चैनल, सब, सब लोग चैनल में ज-, ज्वाइन कीजिए। एंड जैसे कल अरमान सर ने बोले कि वहां पे हम लोग को एक प्रोफेशनल वे में बिहेवियर करना चाहिए, जाके जैसे कि हम लोग कोई उल्टा सीधा ना बोले जो कि आउटसाइड कम्युनिटी को उसका फायदा और वो सब नेगेटिव बात उससे। हम लोग एक प्रोफेशनल वे में हम लोग जाते हैं तो एक प्रोफेशनल तरीके से राइटिंग करेंगे तो अच्छा रहेगा मेरा ख्याल से, यही है और कुछ नहीं। Thank you.
सो फ्रेंड्स, uh, बिल्कुल सही कहा आपने। और, uh, एक चीज और बस last but not the least, ये मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डाल दिया है आपको। आप इस लिंक को फॉलो करके अपने अपने ग्रुप्स में प्रमोट कर दीजिए। हमारी कंपनी का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल का लिंक है, इसी से बूंद बूंद करके सागर भरता है। मुझे मालूम है बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे ज्वाइन कर रखा होगा टेलीग्राम। अगर कुछ भी रह गया है तो यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लीजिए, शायद यहाँ से कॉपी नहीं होगा तो मैं दोबारा से ग्रुप्स में डाल दूंगा और उसको लाइए। अगर आप लोगों ने ये बात पहुंच रही है और आप समझ रहे हैं सोशल मीडिया की इंपॉर्टेंस, एक्सचेंज हमारे पास तभी लपकेंगे जब हम लोग टेलीग्राम पे हमारी ताकत दिखेगी, तो इस लिंक को बहुत ज्यादा प्रमोट कीजिए और उस पर लिंक पे आइए, ठीक है। So that's all for today. और हाँ, प्रोग्राम अनएक्सपेक्टेडली हमेशा से लंबा हो जाता है, साढ़े नौ, साढ़े ग्यारह, दो घंटे, पौने दो घंटे, डेढ़ घंटे का प्रोग्राम ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो आ, आ, अच्छा मैम का एक अभी मैसेज आया है, लाइक कितने लोग दिल्ली आ रहे हैं, प्लीज पुट वन। हाँ, आप लोगों में से कितने लोग दिल्ली आ रहे हैं, प्लीज पुट वन। दिल्ली आप लोगों से कितने लोग अभी एग्जिस्टिंग लोग आ रहे हैं? One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, only fifteen, sixteen, seventeen, मैं भी लिख देता हूं, मैं तो हुई हूं।
एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, चलिए इनमें से, क्योंकि सारे लोग मैं समझता हूँ ऑल ओवर इंडिया से हैं, आना भी चाहेंगे तो नहीं आ पाते हैं। Anil ji, why people are decreasing in Telegram group? अरे सर ये तो कोई बात ही नहीं है ना। देखिए ये आप ये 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 पूछने से अच्छा ना, आप अगर ये सोचिए अनिल जी कि आपका क्या रोल है अभी तक, आपने कितना रोल निभाया है टेलीग्राम को ग्रुप को प्रमोट करने के लिए। जैसे मैं अपनी हर मीटिंग में कह रहा हूं आज के डेट में, रत्नाकर जी हर मीटिंग में कह रहे हैं, सारे लीडर्स कह रहे हैं, आपको भी तो रोल निभाना है ना। आप ये सवाल यहाँ पर कम्युनिटी से पूछने की बजाय हम लोगों से, मेरे पास क्या जवाब है ना, तो मैं टेलीग्राम का कोई ओनर हूं या ना मैं कंपनी चला रहा हूं, ना मैं कुछ, मैं आपकी तरह एक पार्टनर हूं कंपनी के अंदर। तो आपका रोल होना चाहिए कि अपनी कम्युनिटी में ज्यादा जितने भी टीम है सबको एनरोल कराइए, एक एक को फोन करिए। अगर आप कम्युनिटी को कुछ करना चाहते हैं, एक एक व्यक्ति को फोन करिए, पर्सनली कॉल करिए, हाँ भाई क्या हुआ, अब तक टेलीग्राम क्यों नहीं ज्वाइन किया, यूएनटीबी वाला चैनल क्यों नहीं ज्वाइन किया, एवोसेंट का चैनल क्यों नहीं ज्वाइन किया, क्योंकि ये सब करेंगे एक्टिविटी तभी तो, तभी तो टेलीग्राम डेवलप होगा। हम लोग शिकायत करने के बजाय ऐसा नहीं हो रहा वैसा नहीं हो रहा, हम भी तो देखें हम लोगों ने क्या इनपुट दिया अभी तक, ठीक है ना। Anil Kumar ji, I have added 400 people, very good, ठीक है ना, 360 people, very good, very good. तो ये ना, ये सभी लोगों को अपनी कोशिश करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सवाल यहाँ पूछने से अच्छा, यहाँ पे सवाल इस चीज का कोई जवाब नहीं है भाई। अब किसी की मर्जी, अब चालीस हजार में से सारे लोग आज एग्जिट मार दें इस चैनल से, तो फिर ये किसी, किसी के बस की बात थोड़ी है। तो ये तो हमारे और आपके ऊपर है ना, हमें क्या करना है, ठीक है। चलिए, <clears throat> तो that's all for today's meeting. कल भी एक दिन अगर आप चाहेंगे तो एक मीटिंग हम दोबारा कर लेंगे। कल मीटिंग चाहते हैं दोबारा? वैसे तो रात में मैं फ्री होऊंगा, मैं कर सकता हूं अगर आप कहेंगे तो। अगर आप चाहेंगे तो कल एक मीटिंग कर लेंगे। बताइए, प्लस मीटिंग का यस दे दीजिए, यस लिख के दे दीजिए। अगर मीटिंग चाहते हैं तो यस दे दीजिए, नहीं तो फिर हम लोग दो तारीख के बाद ही करेंगे। एक, दो, दो लोग कह रहे हैं, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, सब लोग चाह रहे हैं दोबारा मीटिंग। मेरे पास कोई टॉपिक नहीं है बोलने के लिए, <laughs> जो था सब बोल दिया मैंने आप लोगों के सामने आज, ठीक है। दोबारा कोई टॉपिक नहीं है बोलने के लिए, लेकिन आप लोग चाहेंगे तो मैं दोबारा जरूर आऊंगा, ठीक है ना। कल कोशिश करेंगे बिल्कुल सुनाने की, ठीक है। चलिए, thank you, thank you, thanks for the day, thanks for your time, thank you, good night, have a good night. जय हिंद, जय Bharat.
Thank you everyone.
Thank you, thank you sir.